Well so good morning, good afternoon, good evening to all of you. कैसे दोस्तों आप सभी लोग? आई होप आप बहुत अच्छे होंगे। तो आज का सेशन हम एक पॉजिटिव एनर्जी से स्टार्ट करते हैं। एक लंबी सांस लो और कहो जो भी हुआ अच्छा हुआ, जो भी होगा बहुत अच्छा होगा, आए हम कुछ अच्छा करना है। तो इस बार idt में 80 पार, उसके नीचे आपको बिल्कुल भी सोचना नहीं है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे आ, आज के सेशन की शुरुआत करते हैं। जो जो कॉन्सेप्ट देखे थे वो मैं आपको समझा देता हूँ, रिवाइज करवा देता हूँ। तो हमने डिफरेंस देखा था between direct and IndirectTaxes. उसके बाद में टैक्स हायरार्की देखी, इंट्रोडक्शन ऑफ जीएसटी, जीएसटी इंडिया में क्यों लाया गया और ये जीएसटी ड्यूअल मॉडल में इंडिया में आया। देन यहाँ पे जो टैक्सेस सबस्यूम हुए जीएसटी में, सेंट्रल के सारे एक्साइज अगर हम देखें तो सारे excise duty, additional duties, ACD, service tax, CST और सरचार्ज ये जीएसटी में सबस्यूम हुए। एंड देन अगर हम बात करें तो कौन कौन से टैक्सेस सबस्यूम नहीं हुए इस पर भी हमने बात की थी। और yes, what are the principles of GST. GST एक डेस्टिनेशन बेस्ड टैक्स है, ये नथिंग बट वैट है, वैल्यू एडेड सिस्टम है। Continuous chain of tax credit, मतलब मैन्युफैक्चर से होलसेलर, होलसेलर से मैन्युफैक्चर से डिस्ट्रीब्यूटर, डिस्ट्रीब्यूटर से होलसेलर, होलसेलर से रिटेलर, अल्टीमेट कंज्यूमर, ये पूरे चेन में क्रेडिट सभी जगह है। सेम फॉर सर्विस चेन, अगर सर्विस चेन एक के आगे एक बढ़ रही है तो उसमें भी क्रेडिट सभी जगह है। जीएसटी क्रेडिट मिलते हैं, बर्डन फाइनल कंज्यूमर पे है और क्रेडिट मिलने की वजह से कैस्केडिंग इफेक्ट इसमें नहीं होते हैं, टैक्स ऑन टैक्स। उसके बाद में framework of GST in India, GST dual model में आया, मतलब सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट साइमल्टेनियसली जीएसटी लगाएगी। नाउ इंडिया में यहाँ पे सीजीएसटी, एसजीएसटी और यूटीजीएसटी ये तीन एक्ट इंटरस्टेट लेवल पे लगते हैं और इंटरस्टेट सप्लाई होगा तो आईजीएसटी जिसे integrated goods and service tax कहते हैं, ओके, तो वो लगेगा। नेक्स्ट बेटा लेजिस्लेटिव फ्रेमवर्क हमने देखा। कंपेंसेशन, जीएसटी कंपेंसेशन सेस जो है, जो स्टेट को नुकसान होगा जीएसटी आने के बाद उनको कंपेंसेट करने के लिए ये जीएसटी कंपेंसेशन सेस लगाया गया। जीएसटी अ टैक्स ऑन गुड्स और सर्विसेज, इसमें यस ये हमारा जो चार्ट है ये चार्ट हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। ओके, okay, uh, कल के सेशन में हमने ये जो चार्ट देखा था, सॉरी बेटा, कल के सेशन में ये जो हमने चार्ट देखा था, तो ये जो चार्ट है यहाँ पे, ये दो मिनट में रिवाइज करवा देता हूँ। यहाँ पे आ, कुछ ऐसे गुड्स जिसके ऊपर जीएसटी बिल्कुल भी नहीं है, तो जो ऐसे गुड्स जिसके ऊपर जीएसटी नहीं है, जस्ट मिनट, कुछ ऐसे गुड्स जिसके ऊपर जीएसटी बिल्कुल भी नहीं है वो है पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स और उसके बाद में अल्कोहलिक लिकर। पेट्रोलियम प्रोडक्ट पे सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी आती है और अल्कोहलिक लिकर पे ओके स्टेट एक्साइज, और दोनों के सेल पे वैट और सीएसटी आता है। उसके बाद में कुछ ऐसे गुड्स ओके जिसके जैसे टोबैको और टोबैको प्रोडक्ट, और नेक्स्ट ओपियम नार्कोटिक्स जिस पे एक्साइज और जीएसटी दोनों पे है। बस टोबैको पे ओके सेंट्रल एक्साइज है या स्टेट एक्साइज है और जीएसटी दोनों पे भी लगता है। पर एक बात ख्याल रखना कि जहाँ जीएसटी लगता है वहाँ वैट और सीएसटी नहीं लगता है, और बाकी सारे गुड्स जीएसटी के स्कोप में आते हैं। ओके, ये डिस्कशन हमने किया था, ये एक इम्पॉर्टेंट डिस्कशन था। उसके बाद में आर्टिकल 246A, 246A लेजिस्लेटिव यहाँ पे source for levy of GST. तो बेटा ये जो हमने देखा था कि यहाँ पे जीएसटी लगाने का पावर सेंट्रल और स्टेट दोनों को साथ में है। अगर इंपोर्ट ट्रांजैक्शन होगा तो इंटरस्टेट जीएसटी लगेगा और उसका पावर सिर्फ पार्लियामेंट पे है, या जब भी इंटरस्टेट ट्रेड होगा तो आईजीएसटी लगेगा जिसका पावर कंप्लीटली पावर जो है एक्सक्लूसिव पावर पार्लियामेंट के पास है। कुछ ऐसे गुड्स जिसके ऊपर जीएसटी उस दिन आएगा जब जीएसटी काउंसिल रिकमेंड करेगा। सारे फाइव पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स एक बार मेरे साथ रिवाइज कर लो। Petroleum crude, high speed diesel, motor spirit, natural gas, aviation turbine fuel. Okay, तो इस टाइप की जो गुड्स है इसके ऊपर जीएसटी यहाँ पे ओके जिस दिन जीएसटी काउंसिल रिकमेंड करेगा उस दिन से आएगा। नेक्स्ट 269 ए ये आईजीएसटी लगाने का पावर देता है, जिसमें आईजीएसटी पूरा पार्लियामेंट लगाएगी, कलेक्शन सेंट्रल गवर्नमेंट करेगा फुल रेट से, और वो अपोर्शन करेगा बिटवीन स्टेट एंड सेंट्रल, यानी सेंट्रल और स्टेट में अपोर्शन किया जाएगा। 366 जीएसटी की डेफिनेशन देता है, सर्विस की और स्टेट की डेफिनेशन देता है। अल्कोहलिक लिकर पे जीएसटी नहीं आएगा, ये इस आर्टिकल में लिखा हुआ है। ओके, ये इस आर्टिकल में लिखा हुआ है। तो दोस्तों जहां तक है अगर अल्कोहल पे जीएसटी लाना है तो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट करनी पड़ेगी। ओके, तो ये आपको पता होना चाहिए। ओके, उसके बाद में जहां तक है जीएसटी काउंसिल की अगर हम बात करें तो यस जीएसटी दोनों स्टेट सेंट्रल और स्टेट मिला के जीएसटी लगाया जा रहा है। तो यहाँ पे जीएसटी काउंसिल बनाया गया, डायरेक्ट प्रेसिडेंट के अंडर में बनाया गया, और जिसमें चेयरपर्सन यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर और बाकी मेंबर स्टेट्स हैं। ओके, चलिए, और रिकमेंडेशन ऑफ जीएसटी काउंसिल, लगभग ऐसा समझो सारे मैटर पे यहाँ पे जीएसटी काउंसिल का रिकमेंडेशंस आएंगे और उसके बाद में ही जीएसटी की पॉलिसी बनेगी।
मेन यहाँ पे डिस्कशन करने लायक स्पेशल कैटेगरी ऑफ स्टेट। ये स्पेशल कैटेगरी ऑफ स्टेट जो है ये लिस्ट आपको याद करनी पड़ेगी। क्यों? क्योंकि एग्जाम में आपसे एक्सपेक्ट करते हैं कि स्पेशल कैटेगरी ऑफ स्टेट की जो भी प्रोविजंस डिफरेंटली अप्लाई होती है वो आपको पता होनी चाहिए। चलिए यहाँ तक हमने डिस्कशन किया था, अब आगे के डिस्कशन हम बढ़ाते हैं। Done. <clears throat> Manner of utilization of ITC in GST. मैं यहाँ पे <clears throat> आईटीसी कैसे यूटिलाइज करते हैं उसके बारे में, स्पेशली जीएसटी में, उसके बारे में थोड़ा डिटेल में आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ, जो हमारा बेसिक डिस्कशन रहेगा, और उसके बाद में हम एक्ट की शुरुआत करेंगे। मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल, जिसको अगर कैस्केडिंग इफेक्ट नहीं पता तो उनके लिए एक छोटा सा एग्जाम्पल यहाँ पे लेने जाऊँगा, और ये छोटा सा एग्जाम्पल यहाँ पे देखिएगा। <clears throat> ये बेटा इंटर लेवल पे मैं एग्जाम्पल लेता हूँ, पर ये कुछ स्टूडेंट्स के लिए जिनको कैस्केडिंग इफेक्ट नहीं पता। चलिए, तो यहाँ पे अगर जीएसटी के जीएसटी नहीं आता और उसके पहले के टैक्सेस होते, okay, no doubt credit mechanism तो बहुत पहले से आ गया था, 2004 से वैट आ चुका था और एक्साइज में भी क्रेडिट मैकेनिज्म था, लेकिन जस्ट अज्यूम करो कि क्रेडिट मैकेनिज्म नहीं है, क्रेडिट मैकेनिज्म नहीं है और आपका जो मैन्युफैक्चर गुड्स है वो मैन्युफैक्चरर से लेके वो डिस्ट्रीब्यूटर, डिस्ट्रीब्यूटर से लेके होलसेलर, होलसेलर से रिटेलर और रिटेलर से अल्टीमेट कंज्यूमर, ऐसा गुड्स का फ्लो हो रहा है। और यहाँ पे सेट ऑफ कंसेप्ट नहीं है, आईटीसी क्रेडिट कॉन्सेप्ट्स नहीं है, तो वो सिचुएशन में जीएसटी कैसे लगता है सभी ध्यान दीजिएगा। ओके, और मेरी बात डायरेक्टली आपको यहाँ पे समझनी चाहिए, स्पेशली उन स्टूडेंट को जिनको कैस्केडिंग इफेक्ट और क्रेडिट कॉन्सेप्ट नहीं पता है। दो मिनट में एक्सप्लेन कर देता हूँ। ओके, जैसे मैन्युफैक्चर, मैन्युफैक्चर से गुड्स जा रहा है डिस्ट्रीब्यूटर के पास, प्राइस है टेन थाउजेंड और यहाँ पे सेल्स टैक्स लगा, जैसे मैं एस नाम दे रहा हूँ, सेल्स टैक्स लगा वन थाउजेंड, टेन परसेंट का सेल्स टैक्स इलेवन थाउजेंड। नाउ अब ये जो इलेवन थाउजेंड की सेल हुई ना, डिस्ट्रीब्यूटर के लिए वो परचेस है और वो डिस्ट्रीब्यूटर के लिए परचेस है, डिस्ट्रीब्यूटर ने अपना वैल्यू एडिशन किया टू थाउजेंड का। वैल्यू एडिशन मतलब क्या? मतलब उसके खर्चे प्लस उसके प्रॉफिट, वो कहेंगे उसका वैल्यू एडिशन, और उसने वैल्यू एडिशन टू थाउजेंड किया। अज्यूम करो कि जो परचेस पे उसको टैक्स लग के आया है उसका उसको क्रेडिट नहीं मिलता है। अगर उसको वो क्रेडिट नहीं मिलता है उस परचेस के टैक्स का, तो वो सिचुएशन में इट बिकम अ कॉस्ट। क्यों? क्योंकि क्रेडिट नहीं है, तो वो उसकी परचेस कॉस्ट इलेवन थाउजेंड बन जाएगी। ओके, यहाँ पे इलेवन थाउजेंड बन जाएगी। और उसके बाद में इलेवन थाउजेंड प्लस उसका वैल्यू एडिशन कितना है, उसका वैल्यू एडिशन मतलब उसके खर्चे और प्रॉफिट, ओके टू थाउजेंड। वो आगे अगर होलसेलर को बेचेगा तो कितने में बेचेगा, थर्टीन थाउजेंड में, क्रेडिट उसको मिला नहीं। अब क्या है कि हमारा जो टैक्स सिस्टम है, IndirectTax सिस्टम, ये मल्टीपल स्टेज टैक्स सिस्टम है। जैसे मैंने आपको बहुत बार कहा कि इंडिया में टैक्स जो लगता है, just minute, okay just minute बेटा, इंडिया में जो टैक्स लगता है ओके ये इवेंट्स पर लगता है। अगर हम सेल्स टैक्स की बात कर रहे हैं तो जब भी कोई भी सेल्स ये इवेंट को टच करेगा तो उसके ऊपर टैक्स आ जाएगा। तो ऐसे केस में यहाँ पे जो है ओके डिस्ट्रीब्यूटर होलसेलर को सेल कर रहा है, सेल कर रहा है इसलिए टैक्स आ जाएगा। थर्टीन थाउजेंड प्लस वापस सेल्स टैक्स लग गया थर्टीन हंड्रेड, फोर्टीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड में वो इसको बेचेगा। तो यहाँ पे होलसेलर की प्राइस कितनी होगी, फोर्टीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड, उसका वैल्यूएशन थ्री थाउजेंड, फोर्टीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड प्लस थ्री, थ्री थाउजेंड, वो जब रिटेलर को बेचेगा तो सेवनटीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड, ओके उसके ऊपर फिर से सेल्स टैक्स आ गया, फिर से सेल्स टैक्स आ गया, ओके अब आगे फाइव थाउजेंड वैल्यू एडिशन और वो फाइव थाउजेंड ऐड करके अपने परचेस प्राइस में फाइव थाउजेंड ऐड करके आगे सेल करेगा भाई, और वो आगे सेल करेगा ट्वेंटी फोर थाउजेंड में और उसके ऊपर सेल्स टैक्स। अगर पूरे चेन में आप देखते हो जहां आपके परचेसेस के क्रेडिट नहीं मिले, आपको नहीं फील हो रहा है ये डबल टैक्सेशन है। और कितना डबल टैक्सेशन है, ये ट्वेंटी फोर थाउजेंड जीरो थर्टी में ये वन थाउजेंड भी इंक्लूडेड है, ये थर्टीन हंड्रेड भी इंक्लूडेड है, ये वन थाउजेंड पे, यानी ये देखो कितने बार ये वन थाउजेंड, ये थर्टीन थाउजेंड में उस पर टैक्स लगा, फिर ये वन थाउजेंड और ये थर्टीन हंड्रेड, ये सेवनटीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड में फिर से टैक्स लगा, ये सेवनटीन थाउजेंड ओके थर्टीन हंड्रेड में, सॉरी ये ट्वेंटी फोर थाउजेंड में ये one thousand plus thirteen hundred plus seventeen thirty plus ये फिर से टैक्स लगा। इसको कहते हैं हम cascading effect, tax on tax. भाई साहब ओके ये बंदे ने वैल्यू एडिशन टू थाउजेंड ही किया, ओके तो ये थर्टीन थाउजेंड में सुनिएगा, ये थर्टीन थाउजेंड में यहाँ पे ओके या टेन थाउजेंड का टैक्स ऑलरेडी गवर्नमेंट ले चुकी है। अब अगर वो टेन थाउजेंड थर्टीन थाउजेंड में है, यानी गवर्नमेंट कितने कैस्केडिंग इफेक्ट करती है देखो, टैक्स पे टैक्स तो लग ही रहा है, प्लस ये थर्टीन थाउजेंड में वो टेन थाउजेंड है जिसका टैक्स ऑलरेडी गवर्नमेंट ले चुकी है। अब वही टेन थाउजेंड पे फिर से टैक्स ले रही है, फिर वही टेन थाउजेंड पे फिर से टैक्स ले रही है, यानी एक अमाउंट पे बार बार तो टैक्स ले ही रही है, साथ साथ में गवर्नमेंट जो है यहाँ पे टैक्स ऑन टैक्स भी कर रही है, जिसे कैस्केडिंग इफेक्ट कहते हैं। ओके, जिसे हम क्या कहते हैं, cascading effect. I hope you understood. तो ऐसे सिचुएशन में जहां तक देखा जाए तो गवर्नमेंट ने जो है ये कैस्केडिंग इफेक्ट खत्म करने के लिए ओके क्रेडिट कंसेप्ट लाया था, और ये बहुत पुराना कॉन्सेप्ट है क्रेडिट कंसेप्ट। इंटर लेवल पे तो आपका डेफिनेटली हुआ होगा ये क्रेडिट कॉन्सेप्ट, इसके बिना तो इंटर का जीएसटी आगे ही नहीं बढ़ता है। ओके, तो गवर्नमेंट ने यहाँ पे क्रेडिट कॉन्सेप्ट लाया, और ये जो क्रेडिट कॉन्सेप्ट है बेटा, जैसा वैट, ओके, जिसको कहते हैं tax only on value addition. जैसे एक मैन्युफैक्चरर अगर, अ, यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटर को सेल कर रहा है, तो स-, लेट्स टेक एग्जांपल 1000 में सेल कर रहा है, तो डिस्ट्रीब्यूटर पे जो टैक्स लग के आया परचेस पे, उसका उसको आईटीसी मिल जाता है, यानी परचेस अकाउंट डेबिट, हाँ purchase account debit, ITC receivable account debit to supplier account, इस तरह से आईटीसी मिल जाता है। तो आईटीसी अगर मिलने वाला है, उसको सेट ऑफ मिलने वाला है, तो उसकी परचेस कॉस्ट 1000 हुई प्लस उसका वैल्यू एडिशन। तो जब वो आगे बेचेगा तो वो आगे 1000 प्लस 400 यानी 1400 में बेचेगा, ये 100 रुपीज उसकी कॉस्ट नहीं होगी। अब वो आगे 1400 में बेचेगा और वो 1400 पे टैक्स लगाएगा, वैट लगाएगा, और उसके आउटपुट टैक्स यानी ये उसका आउटपुट टैक्स कहा जाता है 140, और ये 140 जो उसका आउटपुट टैक्स है और उसने परचेस पे जो ओके आईटीसी रिसीवेबल है उसका 100, उसका सेट ऑफ मिल जाएगा, उसको नेट 40 पे करना पड़ेगा। और ये मैकेनिज्म को वैट कहा जाता है। और नेट 40 कैसा, उसका वैल्यू एडिशन कितना है बेटा 400, और उसका वैल्यू एडिशन 400 है, और रेट क्या चालू है, हमने रेट लिया 10%, तो डायरेक्ट आप अगर 400 का 10% निकालोगे तो वो नेट 40 ही आएगा। इसको कहते हैं टैक्स ऑन वैल्यू एडिशन। हर स्टेज पे जो जितना वैल्यू एडिशन करेगा उतना ही टैक्स, लेकिन हम डायरेक्ट 400 का 10% नहीं निकालते। इंडिया में हम output tax minus input tax कहते हैं, करते हैं, जिसका नेट उतना ही आता है। तो आउटपुट टैक्स 140, इनपुट टैक्स 100, ओके, तो नेट वन इसको 40 ही गवर्नमेंट को पे करना पड़ेगा। सामने वाला वैसे ही 140 का क्रेडिट लेगा, यानी आपके परचेसेस पे जो आपने टैक्स दिया उसका आपको सेट ऑफ मिल जाएगा। ओके, तो उसकी परचेस कॉस्ट 1400 होगी। ओके, मतलब परचेस में वो ऐड नहीं होगा। अगर परचेस में ऐड नहीं होगा तो उतनी प्राइसेस कम होगी। बेटा वैट के बहुत सारे बेनिफिट है। Okay, it avoids the cascading effect, reduce the prices, increase the demand. तो इस तरह से हर स्टेज पे ओके क्रेडिट मिलते जाएँगे। आई होप आपको ओके सिंपल वे में कैस्केडिंग इफेक्ट क्या रहता है, सिंपल वे में कैस्केडिंग इफेक्ट क्या रहता है ये समझ में आया होगा। यस और नो? बेटा स्क्रीन ब्रेक तो नहीं हो रही है? ओके चलो, तो ये था अबाउट कैस्केडिंग इफेक्ट और क्रेडिट कंसेप्ट क्यों लाया गया। अब थोड़ा यहाँ पे ये कंसेप्ट को थोड़ा अच्छे से समझ लो। चलिए आ जाओ manner of utilization of ITC. अब वो क्या कहते हैं, आईटीसी के कुछ बेसिक फंडाज आपको पता चाहिए। Input tax credit, input tax credit के बेसिक फंडाज ये है। पहला है वन टू वन कोरिलेशन, ये सब इंटर में हो जाते हैं। One to one correlation correlation is not necessary, is not necessary. ये बेसिक फंडा आपको पहले पता होना चाहिए। दूसरा, आईटीसी आपको जो मिलता है वो आपके इनपुट, कैपिटल गुड्स और इनपुट सर्विस तीनों का मिलता है। मतलब आपने इनपुट खरीदा उसका भी आईटीसी मिलता है, आपने कैपिटल गुड्स खरीदा उसका भी आईटीसी मिलता है, और आपने इनपुट सर्विस खरीदी उसका भी आईटीसी मिलता है। मतलब क्या? मतलब ये आपका प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट है और ये आपकी बैलेंस शीट है। ओके, ये आपकी बैलेंस शीट है। प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में जो जो भी आपने मटेरियल परचेस किया, गुड्स परचेस किए, सर्विसेज परचेस की, परचेस की, हाँ, तो जो जो भी आपने डेबिट किए आपके रेवेन्यू एक्सपेंडिचर जिसमें आपने गुड्स या सर्विसेज परचेस की और उसके ऊपर जीएसटी लग के आया, इसका आईटीसी आपको मिल जाता है, जिसे हम इनपुट और इनपुट सर्विसेज कहते हैं। ओके, ये सबको हम कहते हैं इनपुट जो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर होते हैं या इनपुट सर्विसेज कहते हैं। तो जो जो भी आपने परचेस किया इनपुट के फॉर्म में, गुड्स के फॉर्म में, इनपुट सर्विस के फॉर्म में, जिस पे जीएसटी लग के आया, इसका आईटीसी मिल जाता है। और आपके बैलेंस शीट में जो भी आपने मूवेबल असेट, इमूवेबल पे तो जीएसटी लगता ही नहीं है, movable asset like, like a furniture, okay, motor vehicle के subject to some restrictions, okay, जो भी मूवेबल होगा और आपने परचेस किया होगा, आई रिपीट, आपने परचेस किया होगा वो कैपिटल गुड्स, और वो परचेस पे अगर जीएसटी लग के आया होगा तो उसका भी आईटीसी आपको दे दिया जाएगा। ये बेसिक फंडा है। ओके, तो आपको कैपिटल गुड्स के परचेस का भी आईटीसी पूरा हंड्रेड परसेंट, पूरा हंड्रेड परसेंट मिल जाता है, कोई डेफर्ड नहीं। जो मंथ में आप कैपिटल गुड्स खरीदते हो मूवेबल जिस पे जीएसटी लग के आया, जैसे मैंने कैमरा खरीदा है, टीवी खरीदा है, कंप्यूटर खरीदा है, लैपटॉप खरीदा है, ये मेरे कैपिटल गुड्स में जाएंगे, मोबाइल खरीदा कैपिटल गुड्स में जाएंगे। तो ऐसे केस में जो भी मैं कैपिटल गुड्स खरीद रहा हूँ, ओके, जिस पे जीएसटी लग के आ रहा है और बिजनेस के लिए यूज कर रहा हूँ, तो उसका आईटीसी मुझे मिल जाता है। चलिए अब सर ये one to one correlation not necessary का मतलब क्या? One to one correlation not necessary का मतलब, ओके, एक इलेक्ट्रॉनिक शॉप है, समझ लो इलेक्ट्रॉनिक शॉप है और उसके शॉप में बहुत सारे गुड्स है, ओके, टीवी है, रेफ्रिजरेटर है, माइक्रो ओवन है, ओके, और बहुत सारे गुड्स है। तो अब उसने टीवी खरीदे, टीवी बेचे, ओके, ये परचेस, ये सेल, रेफ्रिजरेटर खरीदे, बेचे, तो क्या क्रेडिट ऐसे चलते, इसका क्रेडिट इसमें ही, इसका क्रेडिट इसमें ही, इसका क्रेडिट इसमें ही? नहीं बेटा, ऐसे वन टू वन कोरिलेशन नहीं रहते, नहीं तो किराना शॉप वाला परेशान हो जाएगा, बिग बाजार वाला परेशान हो जाएगा, ओके, छोटी चॉकलेट का क्रेडिट, बड़ी चॉकलेट का क्रेडिट, ऐसे वो वन टू वन लगाते बैठेगा तो परेशान हो जाएगा। इसलिए ऐसे क्रेडिट नहीं होते। अगर आपने ऑफिस में काम किया होगा, जीएसटी आर वन फाइल किया होगा, थ्री बी फाइल किया होगा, whatever the ITC availed, okay, ITC availed for a month, यानी आपके जो जो भी आपने परचेस की, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जो जो भी आपने परचेस की, ओके, जो बिजनेस में यूज हुआ, okay, including inputs, capital goods, input services, तो उसका total ITC of that month और total output tax of that month उसके क्रेडिट मिल जाते हैं। बहुत ही बेसिक फंडा था, ओके, जो मैंने आपको एक्सप्लेन किया। ये समझा होगा तो प्लीज वन टाइप कीजिएगा, ये समझा होगा तो प्लीज वन टाइप कीजिएगा। तो ये हमने देखा one to one correlation ITC में नहीं, नहीं लगता है ना। अब देखो बेटा थोड़ा, ओके, हम यहाँ पे इसको इमेजिनेशन में लेते आते हैं कि, अ, जैसे जीएसटी में अगर हम आते हैं, ओके, जीएसटी में अगर आते हैं तो वो केस में यहाँ पे आपने इनपुट खरीदे, इनपुट खरीदे होगे, कैपिटल गुड्स खरीदे होगे या इनपुट सर्विसेज खरीदोगे, ओके, इनपुट सर्विसेज लेते हैं। तो ऐसे सिचुएशन में जो भी आपने इनपुट्स, कैपिटल गुड्स और इनपुट सर्विसेज खरीदे, आपने आइदर ये इंटरस्टेट परचेस किया होगा, इंटरस्टेट परचेस किया होगा, या आपने इंट्रा परचेस किया होगा, आपने इंट्रास्टेट परचेस किया होगा। अगर आपने इंटरस्टेट परचेस किया होगा तो क्या लग गया होगा, आईजीएसटी। और अगर आपने इंट्रास्टेट परचेस किया होगा तो क्या लग गया है, सीजीएसटी और क्या बेटा, एसजीएसटी। अब आपने इंटरस्टेट परचेस किया है, आपके पास अब ये परचेसेस है, तो आपके आईजीएसटी के भी आईटीसी आपको मिलेंगे और आपको सीजीएसटी और एसजीएसटी के भी आईटीसी आपको मिलेंगे, क्योंकि आपकी इंट्रास्टेट परचेस है। फिर ओके, जो भी आपने परचेस किया, total IGST of the month, total CGST of the month और total SGST of the month, फिर आप ये सप्लाई कर रहे हो। सप्लाई करते वक्त आप जो है हो सकता है इंटरस्टेट कर रहे हो, ओके, हो सकता है इंटरस्टेट कर सकते हो या हो सकता है इंट्रास्टेट कर रहे हो, हो सकता है इंट्रास्टेट कर रहे हो। अगर आप इंटरस्टेट सप्लाई कर रहे हो तो क्या लगेगा आपके ऊपर, तो इंटरस्टेट सप्लाई कर रहे हो तो आपके ऊपर लगेगा भाई साहब आईजीएसटी, ओके, आईजीएसटी, आईजीएसटी लगेगा। और अगर आप इंट्रास्टेट कर रहे हो तो सीजीएसटी और एसजीएसटी, सीजीएसटी और एसजीएसटी। लेट्स टेक एग्जांपल, आपने इंटरस्टेट परचेस पे IGST total in a month दिया, जो जो भी आपने इंटरस्टेट परचेस की दस हजार का आईजीएसटी है, ओके, और सीजीएसटी आपने, एसजीएसटी आपने पांच हजार और पांच हजार आपने दिया, ओके, और आपका ओपनिंग बैलेंस ओके नहीं है, अज्यूम करो नो ओपनिंग बैलेंस, ओके, कोई भी आईटीसी का ओपनिंग बैलेंस नहीं है, ओके। अगेन ये बेसिक फंडा है पर आपको मैं समझाना चाहूंगा। तो ओपनिंग बैलेंस नहीं है, आपका आउटपुट जो है, आउटपुट में आपका यहाँ पे आईजीएसटी, सुनिएगा, आउटपुट में आईजीएसटी एट थाउजेंड है। हो सकता है आपने इस बार इंटरेस्ट रेट कम किया होगा, लेकिन आपका सीजीएसटी सिक्स थाउजेंड है और एसजीएसटी सिक्स थाउजेंड है। तो आपकी सिचुएशन कैसे, अ, कैसी रहेगी? इनवर्ट सप्लाई, एक नया वर्ड पिक्चर में, इनवर्ट सप्लाई, इनवर्ट सप्लाई के आईटीसी, ओके, जो आपको क्रेडिट मिलने वाले हैं, तो इनवर्ट सप्लाई के आईटीसी में आईजीएसटी आपके पास कितना पड़ा हुआ है, तो आपके पास आईजीएसटी टेन थाउजेंड पड़ा हुआ है।
टेन थाउजेंड है। सीजीएसटी का आईटीसी आपके पास कितना पड़ा हुआ है? Five thousand, okay five thousand. और एसजीएसटी का आईटीसी आपके पास कितना पड़ा हुआ है? फाइव थाउजेंड। ये आपका इनवर्ड सप्लाई का आईटीसी है। जो भी आप परचेस करते हो उसे इनवर्ड सप्लाई कहा जाता है। ये बात समझ में आई। और सेकंड वर्ड होता है आउटवर्ड सप्लाई, सेकंड वर्ड होता है outward supply. Okay, outward supply यहां पे क्या, तो आउटवर्ड सप्लाई में आपका आईजीएसटी जो है, ओके, जो आपका पेबल आ रहा है, तो कितना पेबल आ रहा है? एट थाउजेंड, ओके एट थाउजेंड। उसके बाद में सीजीएसटी यहाँ पे फाइव थाउजेंड और एसजीएसटी यहाँ पे, ओके सॉरी सीजीएसटी सिक्स थाउजेंड, एसजीएसटी सिक्स थाउजेंड। ये आपका जो है यहाँ पे पेबल आ रहा है। तो ओके, ये टैक्स पेबल, टैक्स पेबल। अब आपको नो डाउट, ओके, ये जो आपने आईटीसी है इसके, सॉरी, ये जो आपके इनपुट टैक्सेस है इसके आईटीसी आपको मिल जाएंगे, इसके आईटीसी आपको मिल जाएंगे। पर आईटीसी कैसे लेना? ओके, एक सवाल आता है पिक्चर में, और ये भी आपने इंटर लेवल पे पढ़ा होगा कि आईटीसी कैसे लेना। सवाल ये है कि आईजीएसटी का क्रेडिट, सुनिएगा, आईजीएसटी का क्रेडिट हम क्या तीनों में यूज कर सकते हैं? ओके, जैसे मेरे पास आईजीएसटी का बैलेंस टेन थाउजेंड है और मेरे आउटपुट में आईजीएसटी एट थाउजेंड है। चलो मैंने आईजीएसटी एट थाउजेंड यूज कर लिया, उसके बाद में भी मेरा बैलेंस यहाँ पे टू थाउजेंड बचता है। तो आईजीएसटी का इस मंथ का बैलेंस अगर मेरे पास टू थाउजेंड एक्स्ट्रा है, ओके, तो क्या मैं वो सीजीएसटी एसजीएसटी के लिए पेमेंट में यूज कर सकता हूँ? क्यों? क्योंकि मेरे को यहाँ शॉर्टफॉल आएगा। अगर आप केयरफुली देखते हो तो कैसे शॉर्टफॉल आएंगे? आउटपुट टैक्स सीजीएसटी मेरा सिक्स थाउजेंड है और मेरे पास क्रेडिट फाइव थाउजेंड है, मतलब यहाँ मेरे वन थाउजेंड पेएबल आएगा। एसजीएसटी मेरा वन थाउजेंड पेएबल आएगा और उधर आईजीएसटी में मेरे पास टू थाउजेंड बैलेंस है आईटीसी में, तो क्या आईजीएसटी का क्रेडिट मैं ऐसा यूज कर सकता हूँ क्या? तो ऐसे सिचुएशन में यहाँ पे लॉ क्या कहता है? ओके, तो लॉ देखो यहाँ पे क्या कहता है। ओके, और यहाँ पे ये क्रेडिट मैकेनिज्म समझ लो। लॉ कहता है कि अगर इनवर्ड सप्लाई में आईजीएसटी आपने पे किया होगा, इनवर्ड सप्लाई में आईजीएसटी पे किया होगा, तो फर्स्ट यूटिलाइज अगेंस्ट आईजीएसटी, और पहला क्रेडिट भी आपको आईजीएसटी लेना पड़ेगा। यानी जब हम आईटीसी के प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे, क्रेडिट मैकेनिज्म देखेंगे, तो ख्याल रहे सबसे पहले आपको यूटिलाइजेशन के लिए आईजीएसटी लेना पड़ेगा। ओके, और आईजीएसटी को खत्म करना पड़ेगा। आईजीएसटी का credit for the payment of IGST, पहले आईजीएसटी पेमेंट के लिए यूज करो। अगर बैलेंस बचा, सुनिएगा, अगर बैलेंस बचा तो you can utilise against CGST and SGST in any proportion, या एनी का मतलब एनी प्रोपोर्शन। ओके, आपको जो भी बैलेंस है वो बैलेंस पूरा सीजीएसटी में यूज करना है, पूरा सीजीएसटी में यूज कर लो। आईजीएसटी का बैलेंस आपको एसजीएसटी में यूज करना है तो आप पूरा एसजीएसटी में यूज कर लो। आपको फिफ्टी फिफ्टी यूज करना है, आपकी मर्जी, आप फिफ्टी फिफ्टी परसेंट यूज कर सकते हो। आपको सेवेंटी थर्टी यूज करना है एनी प्रोपोर्शन में तो आप वैसा यूज कर सकते हो। इन सिंपल वर्ड, ओके, यहाँ पे ओके आईजीएसटी के बैलेंस पहले आईजीएसटी में, हमारी शर्त इतनी है कि पहले आपके आउटपुट टैक्स में आईजीएसटी है उसमें यूज करो, फिर जो बैलेंस बचा आईजीएसटी का आप सीजीएसटी के पेमेंट के लिए और एसजीएसटी के पेमेंट के लिए भी यूज कर सकते हो। चलो इसको थोड़ा मैपिंग अगर इस फॉर्म में करें तो मैं ऐसा बताऊंगा, आईजीएसटी जो टेन थाउजेंड आपके पास पड़ा हुआ है वो टेन थाउजेंड पहले आईजीएसटी के लिए यूज करो, मतलब यहाँ पे एट थाउजेंड का पेमेंट है, पहले इसके लिए यूज करो। अब बैलेंस बचेगा उधर टू थाउजेंड, टू थाउजेंड आप कोई भी रेशियो में यूज कर सकते हो बिटवीन सीजीएसटी और एसजीएसटी। ये पहले अगर समझा होगा तो आई, आईजीएसटी का आई टाइप करो, जितने भी स्टूडेंट कनेक्टेड है ओके समझा होगा तो आईजीएसटी का आई टाइप करो। ये सारी चीजें आपकी इंटर लेवल पे हुई है। <coughs> आईजीएसटी का आई टाइप करो। उसके बाद में सीजीएसटी, सीजीएसटी ओके, अब देखो लॉ क्या कहता है, आफ्टर कंप्लीट यूटिलाइजेशन, यहां पे एक नोट आपको ऐड करना है तो कर लेना, after complete utilization, utilization of ITC of IGST, IGST आपको आईजीएसटी का पहले कंप्लीट यूटिलाइजेशन कर लेना है। मतलब गवर्नमेंट कहती है पहले आईजीएसटी को खत्म करना, क्रेडिट लेते वक्त पहला स्टेप आईजीएसटी, पहले आईजीएसटी को खत्म कर देना। उसके बाद में, उसके बाद में आप यूज करो सीजीएसटी और उसके बाद में क्या एसजीएसटी। सीजीएसटी का credit okay as per our GSTN portal पहले सीजीएसटी में यूज करना और बाद में आईजीएसटी में, ओके यानी दोनों में अलाउड है। यानी सीजीएसटी का क्रेडिट पहले सीजीएसटी में, अगर बैलेंस बचा और आपके आउटपुट में आईजीएसटी है तो आप आईजीएसटी में यूज कर सकते हो। एसजीएसटी या यूटीजीएसटी, जो प्रिंसिपल मैं एसजीएसटी के लिए अप्लाई करूं वही प्रिंसिपल यूटीजीएसटी के लिए रहेगा। एसजीएसटी या यूटीजीएसटी का क्रेडिट पहले एसजीएसटी में या यूटीजीएसटी में, अगर बैलेंस होगा तो फिर पेमेंट ऑफ आईजीएसटी में। मोस्ट इंपॉर्टेंट बात क्या था, ओके जो आपने ऑफिस में भी देखा होगा, आपने यहाँ पे रेगुलर इंटर में भी पढ़ा होगा कि क्रॉस क्रेडिट अलाउड नहीं है बिटवीन सीजीएसटी एंड एसजीएसटी। मतलब सीजीएसटी का क्रेडिट आईजीएसटी में यूज हो सकता है, लेकिन सीजीएसटी का क्रेडिट एसजीएसटी में यूज नहीं हो सकता और एसजीएसटी का क्रेडिट सीजीएसटी में यूज नहीं हो सकता। ओके, एक प्रॉब्लम सॉल्व करके देखेंगे तो आपको कॉन्फिडेंस आएगा। इन शॉर्ट ओके, एक अगर मैं एग्जांपल बताऊं, अगर मैं एक एग्जांपल आपके साथ लूं तो इमेजिन करो कि यहाँ पे एक साइड में मेरी मदर, मदर है, एक साइड में मेरी वाइफ है और बीच में मैं हूं। मैं समझ लो इंटीग्रेटेड हूं दोनों का। ओके, दोनों का इंटीग्रेटेड हूं का मतलब ओके मैं जो हूं यहाँ पे मदर का और मेरे वाइफ का इंटीग्रेटेड आईजीएसटी हूं। मेरी मदर सीजीएसटी है, सेंट्रल है, और मेरी वाइफ एसजीएसटी है, स्टेट जी एसजीएसटी है। अब इसको याद कैसे रखे? ओके, तो अब हम तीनों खाना खा रहे हैं। अब हम जब तीनों खाना खा रहे हैं, ध्यान से सुनने का, हम तीनों जब खाना खा रहे हैं तो मैं खाना खाते वक्त मेरा कौर ओके मैं लूँगा, पहले मैंने मेरा कौर लिया, मतलब आईजीएसटी का क्रेडिट आईजीएसटी में, ओके मेरा कौर मैंने लिया पहले, आईजीएसटी का क्रेडिट आईजीएसटी में, फिर ओके मेरा खा ओके मेरा खाने का बैलेंस बच गया, ओके खाने का बैलेंस बच गया, अब मुझे मेरे मदर और ओके मेरे वाइफ को खिलाना है। अब यहाँ पे <clears throat> मैं मेरे मेरे पास जो भी बैलेंस है ओके मैं अपने मदर को या अपने वाइफ को दोनों भी कोई भी प्रोपोर्शन में खिला सकता हूँ, वहाँ कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं। हो सकता है पूरा मदर को खिला दूँ, हो सकता है पूरा वाइफ को खिला दूँ, पर मैं तो मदर को ही खिलाऊँगा, या फिफ्टी फिफ्टी दूँगा या सेवेंटी थर्टी दूँगा, किसी भी रेशियो में क्रेडिट यूज करूँगा, किसका, आईजीएसटी का। ओके अब अब क्या होगा, मेरी मदर मेरी मदर खुद खाना खा रही है, सीजीएसटी का क्रेडिट सीजीएसटी में, और अगर बचा तो मुझे भी खिलाएगी आईजीएसटी में, सीजीएसटी का क्रेडिट सीजीएसटी में, ओके और मेरी मदर आईजीएसटी में भी खिलाएगी। ओके मेरी वाइफ मेरी वाइफ जो है ओके खुद भी खाना खा रही है, एसजीएसटी का क्रेडिट एसजीएसटी में, और मुझे भी खिला रही है आईजीएसटी में, लेकिन मेरे मदर और वाइफ का नहीं पड़ता है, एग्जाम्पल ले रहा हूँ, ओके मेरे मदर और वाइफ का नहीं पड़ता है, दोनों के क्रॉस क्रेडिट अलाउड नहीं है, दोनों एक एक को खाना नहीं खिलाएँगे। ओके ये सिंपल एग्जाम्पल लिया। ओके यहाँ पे तो एक चीज यहाँ याद रखने लायक क्या है, एक चीज याद रखने लायक क्या है, आपके इनपुट टैक्स का आईजीएसटी का क्रेडिट आईजीएसटी में यूज करने के बाद किसी भी प्रोपोर्शन में आप सीजीएसटी और एसजीएसटी में यूज कर सकते हो। हंड्रेड परसेंट सीजीएसटी में यूज कर सकते हो, हंड्रेड परसेंट एसजीएसटी में यूज कर सकते हो, ओके या फिफ्टी फिफ्टी यूज कर सकते हो, सेवेंटी थर्टी यूज कर सकते हो। ओके ये बात आपको समझ गई, लेकिन अननेसेसरी आप क्वेश्चन करके अपने आप को कन्विंस करना चाहते हो। ओके ये किसी भी प्रोपोर्शन में ओके आप यूज कर सकते हो। नाउ तो यहाँ पे <clears throat> ये जो है क्रेडिट मैकेनिज्म हमने यहाँ पे देखा। चलिए दोस्तों, आईजीएसटी का क्रेडिट आईजीएसटी, सीजीएसटी और एसजीएसटी में यहाँ पे मिला है। यहाँ ये हमने मैकेनिज्म देखा। क्वेश्चन पे आते हैं, एक क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। आ जाओ यहाँ पे, example number six, the below case pertaining to interstate supply of goods and services, rate applicable for IGST at the rate 18%, CGST और SGST 9% respectively, 9% respectively. उसके बाद में supply of goods and services by Mister X of Maharashtra to Mister A of the same state, the value of which is rupees ten thousand. Value of rupees is ten thousand. Mister X of Maharashtra ने, okay Mister X of Maharashtra ने सप्लाई किया मिस्टर ए Mister A of same state Maharashtra, मतलब ये इंट्रा हुआ, ये इंट्रा हुआ। Calculate total price charge by Mister X, also the, also state the amount of credit availed by Mister A. ठीक है, मुझे टोटल प्राइस निकाल के देना है और आपको यहाँ पे सेकंड क्रेडिट अवेल करना है और वो जो है कि ए को कितना क्रेडिट मिला। Next, assuming there is a value addition of 20%, आगे अज्यूम करो कि वैल्यू एडिशन 20% है। Calculate total price charge for supply of goods और services by Mister A of Maharashtra to Mister B of Karnataka. A ने मिस्टर बी को सेल किया और वो कर्नाटका का है और वैल्यू एडिशन 20% है। ऑब्वियसली ये इंटरस्टेट है, ओके इंटरस्टेट है। चलिए, on the basis of working over two question compute IGST payable to government by Mister A. Mister A कितना टैक्स पे करेगा वो निकालो। Next, assuming a further value addition 20% on supply of goods or services by Mr. B, okay, by Mr. B of Karnataka to Mr. C of the same state. B ने मिस्टर C को सेल किया, वो भी कर्नाटका में है और ये सेम स्टेट में ये इंट्रा है, इंट्रा स्टेट है। Calculate total price, working above compute GST and total tax payable to the government. Government को टैक्स कितना देना है। चलिए आपकी यहाँ पे नोटबुक लो और ये एग्जाम्पल नंबर डालो, सॉरी एग्जाम्पल नंबर 1 करना, गलती से 6 आया। एग्जाम्पल नंबर 1 डालो, पेज नंबर डालो और चलो फटाफट सॉल्व करो। ओके, अब आपको क्या निकालना है, total price charge by Mister X. X ने टोटल प्राइस कितनी चार्ज किया, चलो यहाँ पे लिखो, write down solution, calculation of total price charge by Mister X. X ने टोटल प्राइस कितना चार्ज किया। अब लॉ क्या कहता है, Mister X of Maharashtra okay to A of same state और 10,000 में सेल किया और जीएसटी लगाया। तो लिखो यहाँ पे particulars and amount in rupees, particulars and amount in rupees, ठीक है। उसमें लिखना वैल्यू ऑफ सप्लाई, क्योंकि ए ने एक्स को बेचा, value of supply of goods और सर्विसेज, ये जी बाय एस मतलब गुड्स और services, write down 10,000, write down 10,000। उसके बाद में C G S T at the rate 9%, 900।
SGST at the rate 9%, 900, total price charge 11,800। उन्होंने पूछा कि मिस्टर ए ने मिस्टर एक्स को टोटल प्राइस कितनी लगाया, तो भाई साहब टोटल प्राइस 11,800 लगाया, 11,800 लगाया। डन। फिर दूसरा सवाल क्या पूछा उन्होंने यहाँ पे, also state the amount of credit availed by mister A. अब माल किसने खरीदा? ए ने खरीदा। किससे खरीदा? एक्स से खरीदा। तो एक्स ने अगर सेल किया होगा और ए ने खरीदा है तो ए को तो क्रेडिट मिलेगा। कितना क्रेडिट मिलेगा ए को? तो सी जी एस टी जो उसके परचेस पे लग के आया 900, एस जी एस टी जो उसके परचेस पे लग के आया 900। तो सेकंड लिखो यहाँ पे, सेकंड लिखो यहाँ पे, amount of ITC available to mister A, amount of ITC available to mister A is CGST 900, CGST 900 and SGST 900, CGST 900 and SGST 900. Done. SGST 900. <clears throat> चलो ये तो ए को क्रेडिट मिला। फिर आगे क्या हुआ? आगे ए ने मिस्टर बी को इंटरस्टेट किया। ओके चलिए, वो पूछते हैं यहाँ पे mister A to mister B of Karnataka, तो उसकी प्राइस निकालो और जीएसटी पेएबल निकालो। चलिए नेक्स्ट, ये सारी चीज़ें आपने इंटर लेवल पे की है, तभी मैं थोड़ा ओके लिंक में आने के लिए आपको ये क्वेश्चन सॉल्व करवा के दे रहा हूँ। लिखो, calculation of total price, calculation of total price charge by Mr. A to Mr. B, calculation of total price charge by Mr. A to Mr. B, लिखो particulars and amount in rupees, <clears throat> particulars and amount in rupees. Particulars में वैल्यू ऑफ सप्लाई, अब वैल्यू ऑफ सप्लाई कैसे लेंगे भाई? ए ने बी को चार्ज किया, माल कितने में खरीदा उसने? माल उसने 10,000 में ही खरीदा है, बाकी तो उसको क्रेडिट मिलने वाला है, तो उसकी परचेस कॉस्ट 11,800 नहीं होगी, उसकी परचेस कॉस्ट 10,000 ही होगी। तो यहाँ पे उसने 10,000 में परचेस किया, I hope you understood. Plus उसका वैल्यू एडिशन 2,000 है, तो उसकी वैल्यू ऑफ सप्लाई कितनी हुई, सेल प्राइस कितनी हुई, 12,000 हुई। ओके 12,000 हुई। ये पॉइंट समझा क्या आपको? ये पॉइंट समझा होगा तो फटाफट 2 टाइप करो, सॉरी 3 टाइप करो, हम 3 में हैं। ओके ये पॉइंट समझा होगा तो 3 टाइप करो।
तो उसका वैल्यू ऑफ सप्लाई 12,000 हुआ। अब उसने इंटरस्टेट सप्लाई किया है तो उसका आउटपुट टैक्स, ओके, उसका आउटपुट टैक्स यहाँ पे ओके 18% फुल रेट से निकालो, आईजीएसटी फुल रेट से लगता है और रेट 18% है, तो 18% फुल रेट से उसका आईजीएसटी निकालो, कितना आया 2160 आया। ओके, तो टोटल यहाँ पे टोटल प्राइस आ गई 14,160, टोटल प्राइस आ गई 14,160, डन, ठीक है, 14,160 प्राइस आ गया यहाँ पे, ठीक है। अब ये, अब ध्यान से देखिएगा, मिस्टर ए का, ए का आउटपुट टैक्स आईजीएसटी है, आउटपुट टैक्स आईजीएसटी है और उसके इनपुट टैक्स में सीजीएसटी और एसजीएसटी है। यानी सिचुएशन कैसी आ रही पता है क्या आपको? सिचुएशन ऐसी आ रही है, अगर मैं ये सिचुएशन को लूं, हम्म, तो उसका इनपुट टैक्स, इनपुट टैक्स में आईजीएसटी है क्या? तो इनपुट टैक्स में आईजीएसटी नहीं है क्योंकि उसने परचेस करते वक्त सीजीएसटी और एसजीएसटी लगा। क्या उसके इनपुट टैक्स में सीजीएसटी है क्या? हाँ, 900 है। और उसके इनपुट टैक्स में एसजीएसटी है क्या? हाँ, कितना? 900 है। तो उसके इनपुट टैक्स में आईजीएसटी नहीं है। उसने जब परचेस किया तो क्या लग के आया? सीजीएसटी और एसजीएसटी है। चलिए, उसका आउटपुट टैक्स, क्या उसके आउटपुट टैक्स में आईजीएसटी है क्या? हाँ, आईजीएसटी है उसके आउटपुट टैक्स में। कितना आईजीएसटी उसके आउटपुट टैक्स में? 2160। आउटपुट टैक्स में आईजीएसटी 2160 है। क्या आउटपुट टैक्स में कोई सीजीएसटी है क्या? नहीं। ओके, आउटपुट सीजीएसटी नहीं है। क्या एसजीएसटी है क्या? नहीं। ओके, आउटपुट में एसजीएसटी नहीं है। तो अब हमारे सामने ये सिचुएशन आ गई। ओके, हमने, हमारी स्टेप्स क्या है? हमारी स्टेप्स है कि पहले आईजीएसटी का क्रेडिट यूज करो, पर आईजीएसटी में क्रेडिट ही नहीं है तो कोई प्रॉब्लम नहीं। फिर, फिर अगर आईजीएसटी कंप्लीट हो जाता है तो then start utilisation of CGST. CGST का क्रेडिट कैसे यूज करेंगे? पहले सीजीएसटी के पेमेंट के लिए, पर आउटपुट में तो सीजीएसटी है ही नहीं, तो सीजीएसटी नहीं है, पर हम आईजीएसटी के पेमेंट के लिए यूज कर सकते हैं क्या? बिल्कुल कर सकते हैं। तो इसमें 900 का क्रेडिट मुझे मिल जाएगा। उसके बाद में एसजीएसटी, एसजीएसटी का क्रेडिट एसजीएसटी में, अगर एसजीएसटी नहीं होगा तो आईजीएसटी में भी यूज कर सकते हैं, तो माइनस नाइन हंड्रेड मुझे इसमें मिल जाएगा। जो हमने टेबल बनाया ये आपको समझाने की कोशिश की। ओके, तो अब यहाँ इसको प्रेजेंटेशन में कैसे लेना, और ये प्रेजेंटेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन उन्होंने पूछा कि net GST payable by mister A. Okay, यहाँ पे मिस्टर ए को नेट जीएसटी कितना लगेगा, तो नाउ नेक्स्ट टाइटल दो, नेक्स्ट टाइटल दो, calculation of net GST payable to government by mister A. Calculation of net GST payable to government by mister A.
बाय मिस्टर ए, ठीक है। अब ए कितना देगा नेट जीएसटी? प्रेजेंटेशन कैसा होना चाहिए, थोड़ा ये प्रेजेंटेशन समझ लेना, और जब भी प्रॉब्लम सॉल्व करोगे ये प्रेजेंटेशन से फिक्स रहना। अब ये प्रेजेंटेशन कैसा होना चाहिए, आपका पर्टिकुलर्स और पहला कॉलम आईजीएसटी ही रखना। प्रॉब्लम में आईजीएसटी होगा नहीं होगा तो भी आईजीएसटी ही रखना। दूसरा कॉलम सीजीएसटी रखना, तीसरा कॉलम एसजीएसटी रखना। सर क्या रीजन क्या है, आगे आपको समझेगा। देखो पर्टिकुलर्स, पहला कॉलम आईजीएसटी ही रहेगा, पहला कॉलम आईजीएसटी रहेगा, नेक्स्ट सीजीएसटी और एसजीएसटी, नेक्स्ट सीजीएसटी और एसजीएसटी लिखा। अब आप लिखो टैक्स ऑन आउटवर्ड सप्लाई या आउटपुट टैक्स, आप आउटपुट टैक्स भी लिख सकते हो या टैक्स ऑन आउटवर्ड सप्लाई। तो मिस्टर ए का आउटवर्ड सप्लाई जो था वो इंटरस्टेट कर्नाटका में था, तो टैक्स ऑन आउटवर्ड सप्लाई, तो आउटवर्ड सप्लाई में आईजीएसटी लिख लेना 2160, आईजीएसटी लिख लेना 2160 लिखा सभी में, ठीक है। क्या कोई सीजीएसटी और एसजीएसटी पेबल है? नहीं, कोई भी सीजीएसटी और एसजीएसटी पेबल नहीं है। चलिए कोई प्रॉब्लम नहीं। अब सीजीएसटी और एसजीएसटी पेबल नहीं है, यहाँ पे वहां डैश कर दो। अगर पेबल होता तो हम लिख लेते, जो भी पेबल होता वो लिख लेते। तो नेक्स्ट यहाँ पे लिखो less ITC on inward supply, less ITC on inward supply लिखा आपने, ITC on inward supply, done. अब ये जो आईटीसी ऑन इनवर्ड सप्लाई है इसके इनर कॉलम में लिखना कि आपके पास क्रेडिट कितना है। ओके, तो अब इनर, क्योंकि हम क्रेडिट यूटिलाइजेशन करेंगे अगेंस्ट आउटपुट टैक्स, तो इसके इनर कॉलम में लिखना यहाँ पे आईजीएसटी का क्रेडिट यानी आईजीएसटी का आईटीसी आपका नील है, क्योंकि आपने जब परचेज किया मिस्टर एक्स से तो उसके ऊपर सिर्फ सीजीएसटी और एसजीएसटी लग के आया था, तो आईजीएसटी का क्रेडिट आपका नील है, वहां नील लिख दो। उसके बाद में सीजीएसटी 900 है और एसजीएसटी 900 है, ये आपका क्रेडिट का स्टेटस है, ये आपके क्रेडिट का स्टेटस है, डन। अब आप क्रेडिट यूटिलाइज करना शुरू कर दो। लॉ ये कहता है पहले आईजीएसटी का क्रेडिट आईजीएसटी में, ओके मेरे साथ बोलो, पहले आईजीएसटी का क्रेडिट आईजीएसटी में। अब यहां पे आईजीएसटी तो है ही नहीं, डैश कर दो, ओके इधर भी डैश कर दो, इधर भी डैश कर दो, क्योंकि आईजीएसटी का बैलेंस ही नहीं है। चलो अब आईजीएसटी नहीं है तो second step, okay second step क्या कहता है कि आईजीएसटी पूरा यूज होने के बाद हम स्टार्ट करेंगे सीजीएसटी। सीजीएसटी का क्रेडिट सीजीएसटी में, पर यहां पेबल नहीं है इसलिए डैश कर दो, और एसजीएसटी, ओके एसजीएसटी यहां पे क्रॉस कर दो, क्योंकि सीजीएसटी का क्रेडिट हम एसजीएसटी में नहीं ले सकते इसलिए क्रॉस कर दो। हाँ फिर हम किस में ले सकते हैं, आईजीएसटी में, तो ले लिया मैंने आईजीएसटी में 900, आईजीएसटी में ले लिया 900, डन। और उसके बाद में एसजीएसटी का क्रेडिट एसजीएसटी में, बैलेंस की जरूरत नहीं है क्योंकि पेबल नहीं है, इसलिए यहां पे डैश कर दो, यहां पे डैश कर दो।
और उसके बाद में क्या एस जी एस टी का क्रेडिट मैं आई जी एस टी में यूज कर सकता हूँ? हाँ यूज कर सकते हो। ओके, आई जी एस टी में यूज कर सकते हो, वहाँ 900 ले लो। चलो आपका फॉर्मेट बन गया। नेट जीएसटी पेबल निकाल लो कितना है, तो नेट जीएसटी पेबल निकाल लो कितना है। ये समझा होगा तो प्लीज़ 4 टाइप करो, और जितने भी स्टूडेंट कनेक्टेड है प्लीज़ टाइप करो, जितने भी स्टूडेंट्स कनेक्टेड है प्लीज़ टाइप करो, मुझे आपका इन्वॉल्वमेंट चाहिए। डन। ओके, तो हमने ये निकाल लिया। ओके, कितना आईजीएसटी पेबल है, ओके बाय मिस्टर ए। अब आगे कहते हैं वो 20% वैल्यू एडिशन मिस्टर बी टू सी में है, इसका टोटल प्राइस निकालो और बी का क्रेडिट, अ, नेट पेबल निकालो। तो चलिए अब यहाँ पे नेक्स्ट कैलकुलेशन करो, calculation of total price charge by mister B to mister C. Next करो, calculation of total price charge by mister B to mister C, particulars and amount in rupees, particulars and amount in rupees, value of supply, value of supply में उसकी परचेस वैल्यू 12,000 है। सर ये 12,000 कहाँ से आया? भाई साहब ये जो खरीदा था ना उसने, हमने ये बी टू सी जा रहा है ना, तो ए टू बी में परचेस प्राइस कितनी है उसकी 12,000, यानी उसने जब खरीदा 12,000 में खरीदा, बाकी तो क्रेडिट है ना, उसको क्रेडिट मिल जाएंगे। ओके, 2160 के उसको क्रेडिट मिल जाएगा क्योंकि उसकी परचेस है। तो ऐसे केस में यहाँ पे 12,000 प्लस 20% वैल्यू एडिशन प्लस 20% वैल्यू एडिशन, तो उसकी सेल प्राइस आई 14,400। अब बी ने सी को कर्नाटका में ही सेल किया है, अगर आप ध्यान से देखते हो तो B to C Karnataka same state में सेल है, तो वो इंट्रा है, तो इसका आउटपुट टैक्स देखो, आउटपुट टैक्स ओके, ये जो है C G S T at the rate 9% लगेगा और S G S T at the rate 9% लगेगा आउटपुट टैक्स 9%, 1296, 1296 लगेगा। तो टोटल प्राइस चार्ज आपके सामने आ गया 16,992, टोटल प्राइस चार्ज आ गया 16,992। अब बी का आउटपुट टैक्स में सी जी एस टी है और उसके परचेस में आई जी एस टी है, उसके परचेस में आई जी एस टी है। तो नेक्स्ट लिखो 6 number, calculation of net GST payable by mister B, format बनाओ और बिना देखे आप ट्राई करो, बिना देखे आप ट्राई करो। Net GST payable by mister B, और प्लीज बिना देखे आप ट्राई करो।
इसके आउटवर्ड सप्लाई में 1296, 1296 आएगा क्योंकि आईजीएसटी पेएबल नहीं है। लेस आईटीसी, आईटीसी इनर कॉलम में लिखो, इसके पास आईजीएसटी का आईटीसी पड़ा हुआ है, नील नील। अब देखो ध्यान से सुनना, अगर आपके पास आईजीएसटी पड़ा हुआ है, सभी ध्यान दें, अगर आपके पास आईजीएसटी है, इसका क्रेडिट पहले आईजीएसटी में, और आईजीएसटी कोई पेएबल ही नहीं है। अब आईजीएसटी में नहीं यूज पर हो पा रहा है, बैलेंस है, तो फिर आप सीजीएसटी और एसजीएसटी दोनों में किसी भी प्रोपोर्शन में यूज कर सकते हो। मतलब जितना 100% रिक्वायर्ड है, मतलब यहाँ कॉम्बिनेशन क्या बन सकते हैं, सुनो, यहाँ कॉम्बिनेशन क्या बन सकते हैं ऐसे, एक तो यहाँ लिखना मत, लिखना मत, पहले समझ लो। ओके, कॉम्बिनेशन ऐसे बन सकते हैं कि मैं यहाँ पे मुझे कितना पेबल है 1296, तो पूरा मैं 1296 इसमें ले लूँ, पूरा जी सी जी एस टी में ले लूँ, तो 2160 माइनस 1296 अगर बात करें तो बाकी बचा हुआ 864 इसमें, बचा हुआ 864 इसमें, या फिर मैं उल्टा ले लूं, ओके 864 इसमें और 1296 इसमें, मेरी मर्जी, एनी प्रोपोर्शन में यूज कर सकता हूं, मैं ऐसा भी यूज कर सकता हूं, या फिर ओके मैं 50-50 यूज कर सकता हूं, 2160 डिवाइडेड बाय 2, ओके यानी 1080, ओके 1080 और 1080, ऐसा भी मैं यूज कर सकता हूं, या मैं 70-30 यूज कर सकता हूं, या जिस रेशियो में मुझे यूज करना है उस रेशियो में यूज कर सकता हूं। But to maintain the harmony in the class मैं 50-50 यूज कर रहा हूं, पर आप कोई भी रेशियो में यूज करो गलत नहीं होगा, आपको मार्क्स पूरे मिलेंगे, आपको मार्क्स पूरे मिलेंगे, बी केयरफुल। तो ओके आप पूरा सीजीएसटी में, पूरा एसजीएसटी में 50-50, 70-30, तो यहाँ पे स्टूडेंट के आंसर बदल सकते हैं। ये समझ में आया क्या? ये समझ में आएगा तो प्लीज 6 टाइप करो। ओके, ये समझ में आएगा तो 6 टाइप करो, ठीक है। उसके बाद में सीजीएसटी का बैलेंस नहीं है, एसजीएसटी का बैलेंस नहीं है, नेट जीएसटी पेबल निकाल लो, नेट जीएसटी पेबल निकाल लो। चलिए डन। तो ये प्रॉब्लम मैंने सॉल्व किया। अगर किसी को इसमें डिफिकल्टी जा रही होगी तो वो घर पे एक बार और सॉल्व करेगा ये प्रॉब्लम, ओके, और आज ही करेगा। किसी को इजी लग रहा होगा तो अच्छी बात है, अगर किसी को डिफिकल्टी जा रही है, क्योंकि ये भी इंटर लेवल पे, और आपने मेरा अगर क्लास किया होगा तो ये तो मैंने आपको इंटर पे ही इस पे कम से कम 10 प्रॉब्लम आपने सॉल्व करवाए दिए थे, और आपने ऑफिस में वर्क किया ही होगा जीएसटी का, नहीं भी किया होगा तो ओके डरना मत, समझ जाओगे। पर अगर आपने बिल्कुल ही इंटर में पढ़ा नहीं और ऑफिस में नहीं किया तो फिर ऐसे केस में थोड़ा आपको मेरे साथ एफर्ट लेना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि हमारी इंस्टीट्यूट अब नई स्कीम में ये जो है ये, ये बेसिक वगैरह कुछ नहीं है। ओके, उन्होंने डा-, ये बेसिक तो मैंने ऐड किया है चैप्टर, उन्होंने डायरेक्ट सप्लाई से स्टार्ट किया हुआ है। <laughs> चलिए, डायरेक्ट सप्लाई से स्टार्ट किया हुआ है। चलिए, तो ये जो था कॉन्सेप्ट हमने देखा और इस तरह से क्रेडिट मैकेनिज्म हमने यहाँ पे कंप्लीट किया। नेक्स्ट आते हैं कॉन्सेप्ट पे, चार्ज ऑफ जीएसटी। अब ये चार्ज समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, कोई भी इकोनॉमिकल लॉ तीन स्टेजेस में कैरी होता है। एक होता है लेवी, एक होता है लेवी जिसको हम कहते हैं चार्ज, जिसको हम और कहते हैं charge, liability to pay, liability to pay, ठीक है। दूसरा होता है असेसमेंट, दूसरी स्टेज होती है असेसमेंट। पहले ये समझना जरूरी है किसी भी इकोनॉमिकल लॉ में कि लायबिलिटी कब आती है। ऐसा मैंने क्या कर दिया कि लायबिलिटी आ गई। ओके, तो वो लायबिलिटी जीएसटी की कब आएगी ये समझना जरूरी है। अगर आपका कस्टम हो गया है तो आपने कस्टम में देखा कि लेवी कब है, section 12 charging section. Okay, liability कब आती है। सेकंड असेसमेंट, यानी quantification of liability, quantification of liability. आपने इनकम टैक्स में ओके पहले इनकम यानी क्या ये समझा, फिर कंप्यूटेशन किया salary, house property, PGBP and etcetera, उसको कहा जाता है असेसमेंट। अगर आपका कस्टम हो गया होगा तो कस्टम में हमने पूरा quantification section 14 read with rule 10, okay, या फिर rule 4 5 IG SG deductive value computed value, ये सब क्वांटिफिकेशन किया, क्वांटिफिकेशन ऑफ लायबिलिटी। और तीसरा कलेक्शन, जो क्वांटिफाई हुआ उसको गवर्नमेंट कलेक्ट कर लेती है, जिसको कहते हैं कलेक्शन बाय द गवर्नमेंट। अब हर एक्ट में कोई ऐसा इवेंट होता है जो इवेंट पे गवर्नमेंट ने लायबिलिटी रखी है। सच कहूं तो इंडिया में टैक्स जो है पर्सन पे नहीं आता है, इवेंट्स पे आता है, और जो पर्सन उस इवेंट को टच करेगा उसके ऊपर लायबिलिटी आ जाएगी। जैसे इनकम टैक्स पर्सन पे नहीं है, इवेंट पे है, और इवेंट है earning of income. Income 5 heads में डिवाइड होती है। कोई ओके एजेड पर्सन है 80-85 साल का और वो इनकम अर्न नहीं कर रहा है तो उससे कोई टैक्स नहीं मांगेगा। बच्चा 2 साल का है, कोई इनकम अर्न नहीं कर रहा है, कोई टैक्स नहीं मांगेगा। मतलब टैक्स का इवेंट पर्सन नहीं है, टैक्स का इवेंट इनकम अर्न है, और जो उसको टच करेगा करंट लगेगा। वैसे ही जीएसटी में है भाई, जीएसटी में भी इवेंट्स पे टैक्स है, और इंडिया में जो जो भी उस इवेंट को टच करेगा उसे जीएसटी का करंट लगेगा। तो भाई साहब हमें सबसे पहले पढ़ना है ओके चार्ज किसके ऊपर है, कौन सा ऐसा इवेंट है जिसके ऊपर लायबिलिटी आती है, ओके, और वो इवेंट का हर वर्ड डेप्थ में जाना है, ओके, एक एक वर्ड को ड्रिल करना है जीएसटी में। फिर उस इवेंट को हम क्वांटिफाई करेंगे कि वैल्यूएशन कैसे होता है, जीएसटी कितने वैल्यू पे आता है, ओके, जो इवेंट पे जीएसटी लगाया गया, और फिर उसका कलेक्शन की बात करेंगे। ओके, तो first create the charge, assess the charge and then collect the charge. I hope आपको यहाँ पे, इसलिए मैं जब भी कोई इकोनॉमिकल लॉ पढ़ा, पढ़ाता हूँ तो सबसे पहले मैं सेक्शन वाइज नहीं जाता हूँ, सबसे पहले मैं वहाँ अटैक करता हूँ, सुनना, सबसे पहले मैं वहाँ अटैक करता हूँ जहाँ चार्ज क्रिएट होता है, फिर हम सेक्शन को रीअरेंज कर लेते हैं। ओके, तो हमें यही देखना है कि चार्ज ऑफ जीएसटी क्या है, चार्ज ऑफ जीएसटी क्या है। चलिए स्टार्ट करते हैं central goods and services tax act 2017। तो अब हमारा स्टार्ट हो रहा है एक्ट। Are you ready? Yes और नो? बोलिए yes sir, we are ready. चलो section 1, title extent commencement. This, this act may be called as Central Goods and Services Tax Act 2017. Thank you. Section 1 कहता है इस एक्ट को हम CGST Act कहते हैं 2017. Extend to whole of India, पूरे इंडिया को ये एक्ट लागू रहेगा। Okay sir, what do you mean by India? बिल्कुल डिस्कस करेंगे। इंडिया ने क्या, आगे हम बहुत अच्छे से डिटेल में अच्छे से डिस्कस करेंगे इंडिया मतलब क्या। चलिए डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं। उसके बाद में commencement, it shall come into force on such date as central government may by notification official gazette appoint the date. Okay, तो 1 जुलाई 2017 से गवर्नमेंट ने अपॉइंट किया डेट को और ये एक्ट लागू हुआ। सर कुछ पढ़ने जैसा, जो पढ़ने जैसा था वो पढ़ लिया, इसमें कुछ खास नहीं है। हाँ, अब जरूर ये देखेंगे इंडिया की डेफिनेशन क्या है, क्योंकि ये पूरे इंडिया को लागू होता है। ओके, तो इंडिया की क्या डेफिनेशन है, आ जाओ। Now definition of India 256। India includes territory of India as referred in Article 1 of Constitution of India. जो हमारी इंडियन टेरिटरी है, सी शोर लाइन है, जहाँ सी आता है, सी शोर लाइन। ओके, तो अगर मैं ये डायग्राम लूँ तो इंडिया जो हमारी लैंड मास है, सी शोर लाइन है, ओके, ये इंडिया में कवर होगा। ओके, सबसे पहले तो वो कहते हैं कि जो भी हमारी लैंड मास है as per article 1, union territory जिसे कहते हैं, ओके, स्टेट भी यूटी है, सिर्फ स्टेट लेजिस्लेचर होने की वजह से स्टेट नाम आ जाता है। तो जितनी भी हमारी यूनियन टेरिटरी है इंक्लूडिंग अंडमान निकोबार, वो इंडिया माना जाएगा। चलिए ओके, ये समझ में आया।
and includes its territorial water, sea bed, subsoil underlying such water, continental shelf, exclusive economic zone and other maritime zone. मतलब ये अगर सी शोर लगता है, पानी लगता है, तो फिर वहां हमारा इंडिया का स्कोप क्या आएगा वो। और next air space above territory and territorial water, मतलब जमीन, पहली बात करता है जमीन कितना, दूसरा पानी और तीसरा आसमान, आसमान। और ये पानी में पाताल लोक की भी बात करता है। पाताल लोक मतलब सी बेड सबसॉइल नीचे, ओके, वो पाताल लोक में भी कितना इंडिया, अगर आपको पानी लग गया तो, ये सारी वो बात करता है। डन। तो यहाँ पे <clears throat> इंडिया की डेफिनेशन आपने इंटर लेवल पे भी पढ़ी है, इनकम टैक्स में भी पढ़ी है, जीएसटी में पढ़ी है, कस्टम्स किया होगा तो कस्टम्स में भी टेरिटोरियल वाटर वगैरह क्या होता है यह आपने पढ़ा है। पर चलिए मैं थोड़ा इसको और अच्छे से समझा देता हूँ। अब आ जाइए, अगर हम बात करें तो यहाँ पे ये जो है सी शोर से 12 नॉटिकल माइल्स टेरिटोरियल वाटर, ओके, यानी ये भी इंडिया का पार्ट माना जाएगा। सी सोर्स, ओके, यहाँ से अगर सी शोर लगता है तो यहाँ से 12 नॉटिकल माइल्स और 1 नॉटिकल माइल्स इक्वल्स टू 1.85 किलोमीटर्स। तो India includes its territorial water, okay, तो जहां जहां हमारा सी शोर है वहां से 12 नॉटिकल माइल्स तक इंडिया माना जाएगा, जब तक कोई अदर कंट्री से वो ओवरलैप नहीं होता है। हाँ, अगर बांग्लादेश से ओवरलैप हो गया, पाकिस्तान से ओवरलैप हो गया, ओके, श्रीलंका से ओवरलैप हो गया, तो फिर इंटरनेशनल ट्रीटी से हमारा टेरिटोरियल वाटर फिक्स होता है, अदरवाइज 12 नॉटिकल माइल्स। उसके बाद में नीचे सी बेड सबसॉइल, अगर ये भी इंडिया का पार्ट माना जाएगा, पाताल लोक, यानी यहाँ पे अभी अगर कोई एक्टिविटी हो रही है तो वो इंडिया में मानी जाएगी। तो below this territorial water, I repeat, below this territorial water अगर सी बेड सबसॉइल होगा तो वो भी इंडिया का पार्ट माना जाएगा। ओके, कॉन्टिनेंटल शेल्फ, ओके, कुछ शेल्फ बनते हैं। ओके, जैसे क्या होता है कि अगर आप सी, सी बेड देखते हो तो पहले धीरे धीरे स्लोप आता है और एक फिर सडन स्लोप आ जाता है, और ये जो सडन स्लोप आ जाता है और फिर सी फ्लैट हो जाता है, तो ये जो सडन स्लोप जहां बनता है उसको कहा जाता है शेल्फ, कॉन्टिनेंटल शेल्फ। ये कॉन्टिनेंटल शेल्फ भी इंडिया का पार्ट माना जाएगा। आई रिपीट, ये कॉन्टिनेंटल शेल्फ भी इंडिया का पार्ट माना जाएगा। उसके बाद में वो कहते हैं, यानी यहाँ पे territorial water, sea bed, subsoil underlying such water, यानी टेरिटोरियल वाटर के नीचे का सबसॉइल इंडिया माना जाएगा। कॉन्टिनेंटल शेल्फ होगा तो वो भी ओके, शेल्फ मतलब सडन स्लोप आता है और बाद में सी फ्लैट हो जाता है। वहां पे वाटर लेवल इतना फोर्स होता है कि वहां इलेक्ट्रिसिटी एनर्जी क्रिएट होती है। तो इलेक्ट्रिक एनर्जी जो क्रिएट होती है तो वहां बहुत सारी एक्टिविटी होती है। तो वो शेल्फ में अगर कोई एक्टिविटी होगी तो वो विद इन इंडिया माना जाएगा। ओके, उसको कहते हैं कॉन्टिनेंटल शेल्फ।
उसके बाद में एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन। अभी एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन यानी क्या, तो सी शोर से, सुनिएगा, सी, सी शोर से 200 नॉटिकल माइल्स, ओके, यहाँ पे यानी यहाँ से 200 नॉटिकल माइल्स टेरिटोरियल वाटर तक तो इंडिया है ही, उसके बाद में जो बचा हुआ वन, वन एटी एट है, ओके सुनिएगा, टेरिटोरियल वाटर तक तो इंडिया है ही, उसके बाद में जो बचा हुआ 188 ओके नॉटिकल माइल्स है, उसमें कुछ जोन्स होते हैं, एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन कहे जाते हैं। ओके समझ लो ये जोन है, ये जोन है जहां पे इकोनॉमिकल रिसोर्सेस मिलते हैं, ऑयल गैसेस वगैरह। तो वो जोन जो इकोनॉमिकल रिसोर्सेस का जोन है, जो गवर्नमेंट ने नोटिफाई किया है टिल 200 नॉटिकल माइल्स, वो 200 नॉटिकल माइल्स जो जोन नोटिफाई हुए वो भी इंडिया का पार्ट माने जाएंगे। समझ लो ओके ये जोन में 200 नॉटिकल माइल्स में यहाँ एक्सप्लोरेशन ऑफ ऑयल एक्टिविटी चल रही है, तो जो एक्सप्लोरेशन ऑफ ऑयल एक्टिविटी चल रही है उस जोन में, और वहां अगर कोई सर्विसेज प्रोवाइड हो रही है या वहां गुड्स प्रोड्यूस हो रहा है, वहां से सप्लाई हो रहा है, तो उस पर भी जीएसटी आएगा, क्योंकि वो भी इंडिया का पार्ट माना जाएगा। तो इस तरह से हमने यहाँ पे ये देखा कि एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन, और नेक्स्ट वो कहते हैं other maritime zone as defined in territorial water, continental shelf and exclusive economic zone. तो यहाँ पे <clears throat> अदर मैरिटाइम जोन भी अगर कोई नोटिफाइड हो गए, जो 12 नॉटिकल माइल्स के बाहर हो गए, टेरिटोरियल वाटर के बाहर हो गए, तो वो भी इंडिया का पार्ट माना जाएगा। उसके बाद में एयर स्पेस की अगर हम बात करें तो एयर स्पेस में कितना, कौन सा एरिया इंडिया माना जाएगा? वो कहते हैं एयर स्पेस अबव टेरिटरी, मतलब लैंड के ऊपर का जो एयर स्पेस है वो इंडिया में माना जाएगा, और टेरिटोरियल वाटर के ऊपर का एयर स्पेस है, बस ये दो ही, ये दो ही, ओके, लैंड के ऊपर का, टेरिटरी के ऊपर का एयर स्पेस इंडिया माना जाएगा, और टेरिटोरियल वाटर के ऊपर का एयर स्पेस इंडिया में माना जाएगा। आई होप यू अंडरस्टूड। तो ऐसे सिचुएशन में ध्यान से सुनिएगा, ऐसे सिचुएशन में अगर एयरक्राफ्ट यहाँ होगा तो क्या वो इंडिया में माना जाएगा? नहीं, वो इंडिया में नहीं माना जाएगा। तो एयर स्पेस का क्या इंपॉर्टेंस है जीएसटी में इंडिया मानने का? बहुत सी एक्टिविटीज ओके जहां तक है okay within territory within India होती है, ओके जैसे एयरक्राफ्ट में बहुत से यहाँ पे कैटरिंग सर्विस या फूड स्टफ सर्विस प्रोवाइड होती है, नेविगेशन सर्विस दी जाती है, ओके तो जो भी एक्टिविटी विद इन इंडिया होगी उसके ऊपर जीएसटी आएगा। आई होप ओके आपको समझ में आया होगा। तो ओके जमीन, जमीन हमारी टेरिटरी, पानी, पानी 12 नॉटिकल माइल्स, उसके नीचे का सिर्फ सी बेड, उसके नीचे का सब सॉइल, उसके बाद में कॉन्टिनेंटल शेल्फ, वो एक स्लोप आता है, और एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन्स जो नोटिफाई हुए हैं विद इन 200 nautical miles, विद इन 200 nautical miles exclusive economic zone notify हुए, वो भी इंडिया के डेफिनेशन में कवर किए जाएंगे, और मैरिटाइम जोन भी इंडिया के डेफिनेशन में कवर किया जाएगा। एयर स्पेस कहां तक कवर किया जाएगा? तो air space above territory and above territorial water, okay, ये इंडिया के डेफिनेशन में कवर किया जाएगा। ओके, तो ये हमने डेफिनेशन देखा, ओके इंडिया।
उसके बाद में यूनियन टेरिटरी, यूनियन टेरिटरी बेटा यहाँ पे मैंने ये पढ़ा दिया है, पांच यूटीज है, अंडमान निकोबार आइलैंड, लक्षद्वीप, दमन दीव, दादरा नगर हवेली, लद्दाख एंड चंडीगढ़ और एनी अदर टेरिटरी। फिलहाल तो कोई अदर टेरिटरी नोटिफाइड नहीं है, पर ये पांच यूटी मानी जाएगी। और यहाँ अगर ये यूटी होगी तो यहाँ पे इंट्रास्टेट सप्लाई होता है। कम ऑन, यहाँ पे अगर इंट्रास्टेट सप्लाई होता है तो वो सिचुएशन में सी जी एस टी और यूटी जी एस टी लगेगा। तो ये हमने कुछ डेफिनेशन यहाँ पे देखा। अब नेक्स्ट इस पे आते हैं और मैं लेने वाला हूँ आपका सेक्शन नाइन। चलिए तो दोस्तों आ, अब मैं बेयर एक्ट पढ़ूंगा और फिर नोट्स में उसको एनालाइज करूंगा, ठीक है। बेयर एक्ट आपको फिजिकल कॉपी मिल जाएगी, सुनिएगा, बेयर एक्ट की फिजिकल कॉपी मिल जाएगी। तब तक मैंने आपके लॉगिन में बेयर एक्ट का पीडीएफ दिया हुआ है, या अगर अगर आप डेली बेसिस पे देख रहे होगे तो वो आज तक मैं अपलोड कर दूंगा, अभी तक या हो गया होगा, पर मैं कर दूंगा। बेयर एक्ट का प्रिंट आपको लेना है। एग्जाम के हिसाब से बेयर एक्ट से ज़्यादा हमें नोट्स पे फोकस करना है, लेकिन मैं जस्ट आपको कहना चाहूँगा कि बेयर एक्ट इसलिए मैं पढ़ रहा हूँ क्योंकि आप फाइनल लेवल पे हो और बेयर एक्ट को कैसे रीड किया जाता है और उसके बाद में उसको इंटरप्रेट कैसे किया जाता है, वो एनालाइज कैसे किया जाता है, वो मैं आपको जरूर सिखाऊंगा। इसलिए हम बेयर एक्ट पढ़ेंगे, लेकिन उसको पूरा एनालिसिस नोट से करेंगे। और नोट्स में मैंने मैक्सिमम सिंप्लीफाइड वे में एनालाइज किया हुआ है, पॉइंट वाइज मैनर में एनालाइज किया हुआ है। लेकिन ओके, आप एक प्रोफेशनल कोर्स कर रहे हो और ये प्रोफेशनल कोर्स में बेयर एक्ट आपको पढ़ते आना चाहिए, ठीक है। तो चलिए अब हम यहाँ पे देखेंगे बेयर एक्ट सेक्शन नाइन जो है, <clears throat> मैं सेक्शन नाइन में आता हूँ। सबसे पहले सेक्शन नाइन क्या कहता है, यहाँ देखिएगा, ये स्टैट्यूटरी प्रोविजन है, ये हमारा बेयर एक्ट है। अब भाई ओके, बेयर एक्ट यानी क्या ये मत पूछना, नहीं तो मैं यहां से जंप मार लूंगा बिल्कुल, ठीक है। हमारा कानून क्या कहता है, सेक्शन नाइन अगर देखोगे।
तो nine one, nine two, nine three और नाइन फोर, ओके, ये चार बातें और नाइन फाइव दिया हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पे section 9 of CGST act, levy and collection of CGST. Section 9 जो सीजीएसटी एक्ट का है, वैसे ही सेक्शन 9 एसजीएसटी एक्ट में भी है, हमें एसजीएसटी एक्ट नहीं पढ़ना है। अब बेयर एक्ट क्या कहता है देखिए, यहाँ पे आप स्क्रीन पे ध्यान देना। नाइन वन कहता है subject to provision of subsection 2, subsection 2 को ध्यान में रखते हुए there shall be levied a tax called as CGST on all intrastate supplies of goods or services, all intrastate supplies of goods or services or both, except on the supply of alcoholic liquor for human consumption. Alcoholic liquor for human consumption जो होगा, ओके, उसके ऊपर जीएसटी नहीं आएगा। On the value determined, on the value determined under section 15 at such rate not exceeding 20%. भाई वैल्यू सेक्शन 15 में डिटरमाइन होगी और जो रेट होगा वो सीजीएसटी का रेट, आई रिपीट, सीजीएसटी का रेट मैक्स टू मैक्स 20 रहेगा, मैक्स टू मैक्स 20 रहेगा। As may be notified by government on recommendation of council and collected in such a manner as may be prescribed, okay, and collected in such a manner as may be prescribed and shall be paid by taxable person, shall be paid by taxable person. ठीक है भाई, बेयर एक्ट बोर होता है पढ़ना, लेकिन प्रैक्टिस में जब आप प्रैक्टिस करोगे, स्टूडेंट लाइफ में तो ठीक है, जब प्रैक्टिस करोगे तो बेयर एक्ट मैंने कहा था आपको, ओके, या फिर से कहना चाहता हूँ, ओके, यहाँ जब हम, अ, रिप्रेजेंट करते हैं कमिश्नर के सामने, कोर्ट के सामने, तो वो कहते हैं भाई एक्ट में क्या लिखा है ओपन कर, मैं एक्ट के वर्डिंग के हिसाब से चलूँगा। चलिए नेक्स्ट सेकंड मेरे साथ यहाँ पे पढ़िएगा। The central tax on supply petroleum crude, subsection 2 देखो, the central tax on supply petroleum crude, high speed diesel, motor spirit, natural gas, aviation turbine fuel shall be levied with effect from such date as may be notified government on recommendation of council. मतलब क्या, सेक्शन सबसेक्शन 1 कहता है, सुनिएगा, सबसेक्शन 1 कहता है कि आपको जीएसटी जो आएगा वो सब्जेक्ट टू सबसेक्शन 2 आएगा, यानी सा-, इंडिया के सारे गुड्स के सप्लाई पे, सारे सर्विसेज के सप्लाई पे अल्कोहल को छोड़ के जीएसटी लगाया जाएगा, लेवी हो जाएगी। पर सब्जेक्ट टू सबसेक्शन 2 कुछ गुड्स ऐसे हैं कि जिसके ऊपर जीएसटी तब लगाया जाएगा जब जीएसटी काउंसिल रिकमेंड करेगा। ये बात हम ऑलरेडी देख चुके हैं। सबसेक्शन 3, सबसेक्शन 3 कहता है government on recommendation of council, क्योंकि काउंसिल के रिकमेंडेशन के बिना पत्ता भी नहीं हिलेगा। On recommendation of council by notification specify the category of supply of goods or services or both, the tax on which shall be levied on reverse charge basis by the recipient of such goods or services or both, and all the provisions of this act shall apply to such recipient as if is the person liable for paying the tax in relation to supply of such goods or services. Section 9.3 कहता है कुछ केसेस गवर्नमेंट नोटिफाई करेगा और वो जो केसेस गवर्नमेंट नोटिफाई करेगा on recommendation of GST council, वो केस में लायबिलिटी रिवर्स चार्ज में रिसिपिएंट पे आएगी और रिसिपिएंट इस एक्ट के सारे कंप्लायंसेस करेगा जिसको हम रिवर्स चार्ज कहते हैं। तो no doubt okay, normally tax देने की जिम्मेदारी सबसेक्शन 1 में फॉरवर्ड चार्ज में टैक्सेबल पर्सन की है, मतलब सप्लायर की है, टैक्सेबल पर्सन की है मतलब सप्लायर की है। पर कुछ केसेस में सेक्शन 9(3 में गवर्नमेंट नोटिफाई करेगा और वो नोटिफाई जो करेगा उसमें लायबिलिटी रिसिपिएंट की आएगी टैक्स देने की। आई होप यू अंडरस्टूड। उसके बाद में government on recommendation of council by notification specify class of registered person, specify class of registered person who shall in respect of supply specified in category of goods or services or both received from unregistered supplier, okay, received from unregistered supplier, pay the tax on reverse charge basis as a recipient, okay, reverse charge basis यहाँ लगेगा, as the recipient of sub supply of goods or service or both, and all the provision of this act shall apply to such recipient as if he is a person liable for paying the tax, okay, in relation to such supply of goods or services or both. तो नाउ ओके, यहाँ पे ये जो सेक्शन 9 सी जीएसटी एक्ट का सबसेक्शन 9(4 क्या कहता है, सबसेक्शन 9(4 ये कहता है कि और कुछ रिवर्स चार्ज की केसेस होगी अगर सप्लायर अनरजिस्टर्ड है और लेने वाला रजिस्टर्ड है, ओके, और वो, अ, स-, अ, ले, अ, लेने वाला स्पेसिफाइड रजिस्टर्ड पर्सन होगा तो हम वो गवर्नमेंट स्पेसिफाई करेगा ऑन रिकमेंडेशन ऑफ काउंसिल और उसके बेसिस पे रिवर्स चार्ज लगाया जाएगा। ये बेयर टेक्स्ट है। ओके भाई साहब, मैं आपको बता दूं कि ये जो सेक्शन 9192 है ये हमारा चैप्टर 1, ये जो ओके, अ, यस, इसके ऊपर पूरा चैप्टर 2 है, कॉन्सेप्ट ऑफ सप्लाई, सप्लाई यानी क्या, लेवी कब आएगी, ओके, ये पूरा हम देखने वाले हैं। रिवर्स चार्ज से रिलेटेड 9394 डिटेल में देखने वाले हैं नेक्स्ट चैप्टर में। Okay, reverse charge and ECO, जैसे सेक्शन 95 रिलेटेड टू ईसीओ है और वो ईसीओ में हम यहाँ पे पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए ओके, हर चीज को हम एनालाइज करते हैं, ओके, जो लिखा हुआ है उसको एनालाइज करते हैं। तो एक एक चीज को मैं एनालाइज करके देता हूं और वापस बेयर एक्ट में आऊंगा। जैसे अब लेवी सीजीएसटी की जो है वो सीजीएसटी की लेवी इंट्रा स्टेट सप्लाई पे यहाँ पे दी है, सेक्शन 9 में हम देख रहे हैं। वैसे ही ओके सेक्शन 5 अगर बात करें तो आईजीएसटी, आईजीएसटी में सेक्शन 5 है।
ओके, यहाँ five one, five two, okay, five three और फाइव फोर। आईजीएसटी एक्ट जब मैं स्टार्ट करूंगा तो आईजीएसटी में हम डेफिनेटली इसको पढ़ेंगे, आईजीएसटी में डेफिनेटली हम पढ़ेंगे। अगर मैं यहां कंपेयर करके दूं आपको, सुनिए ध्यान से, अगर मैं यहां पे कंपेयर करके दूं आपको तो दोनों भी एग्जैक्टली सेम है। जैसे आईजीएसटी में सेक्शन फाइव वन क्या कहता है, सेक्शन फाइव वन कहता है कि आप, आपको okay exact word to word same है, सिर्फ यहाँ पे इंटरस्टेट सप्लाईज लिखा हुआ है, other than alcoholic liquor. Okay, आपको ऑल गुड्स जो इंटरस्टेट सप्लाई करोगे उस पर जीएसटी लगेगा। वैल्यूएशन सेक्शन फिफ्टीन से होगा और उसका कलेक्शन टैक्सेबल पर्सन से होगा, एग्जैक्टली सेम दिया है। इंपोर्ट ट्रांजैक्शन होगा तो आपको आईजीएसटी, इंपोर्ट ट्रांजैक्शन होगा तो आपको IGST okay section three of custom tariff act में लगाया जाएगा। Okay, section three of custom tariff act मतलब एसीडी थ्री सेवन फॉर्म में लगाया जाएगा। उसके बाद में आईजीएसटी भी आपको पेट्रोलियम प्रोडक्ट पे नहीं लगेगा, वही सेक्शन है, बस वहां नाइन टू है तो इधर फाइव टू है। ओके, आईजीएसटी के भी रिवर्स चार्ज हो गए। आईजीएसटी के भी रिवर्स चार्ज हो गए का मतलब क्या है कि अगर आपका एक स्टेट से दूसरे स्टेट में ट्रांजैक्शन होता है और वो रिवर्स चार्ज में नोटिफाई होगा तो रिवर्स चार्ज में सेक्शन नाइन थ्री और नाइन फोर में आपको रिवर्स चार्ज में टैक्स देना पड़ेगा, और ये उसका बेयर टैक्स यहाँ पे दिया है। चलिए इसको अब थोड़ा डिटेल में स्टेप बाय स्टेप पढ़ते हैं और नो डाउट मैं बेयर टेक्स्ट वापस आऊंगा और हर लाइन को यहाँ पे हमारा डिस्कशन होने के बाद ओके डेफिनेटली यहाँ बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा। चलो आ जाइए अब हमारे नोट्स में। सर एग्जाम में ये बेयर टेक्स्ट वगैरह याद रखना है क्या? नहीं, लेकिन मैं आपको कैसे पढ़ा जाता है बेयर टेक्स्ट वो जरूर समझाऊंगा। ओके, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एक एक वर्ड एक एक लाइन कैसे इंपॉर्टेंट होती है, कॉमा भी कैसे इंपॉर्टेंट होता है। ओके, मैं आपको ये पढ़ाते जाऊंगा। डन। चलिए अब आ जाओ हमारे ओके यहाँ पे नोट्स में। तो चलिए आ जाते हैं हमारे सेक्शन नाइन चार्जिंग सेक्शन पे। तो मैं सबसे पहले अटैक करूंगा सेक्शन नाइन पे, charging section of CGST act और section five of IGST act. Okay, तो चलिए ये चार्जिंग सेक्शन क्या कहता है यहाँ पे देखते हैं। लेवी ऑफ यहाँ पे सीजीएसटी, तो levy of CGST section nine underline करना। CGST is applicable to all intrastate supplies of goods or services. ये ऑल को ऐसे बादल करना, all intrastate supplies of goods or services except, except alcoholic liquor for human consumption.
Except alcoholic liquor for human consumption, ठीक है। द अल्कोहल पे यहाँ पे जीएसटी नहीं आएगा, ये तो आपको पता है कि अल्कोहल पे जीएसटी नहीं आएगा। उसके बाद में tax is collected and paid by taxable person. अब ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, जीएसटी का टैक्स पर्सन पे नहीं है, जीएसटी का टैक्स टैक्सेबल पर्सन पे है। फॉलोइंग द प्रिस्क्राइब्ड मैनर जो आपको पेमेंट करना है वो आपका टाइम ऑफ सप्लाई जब आएगा वो टाइम ऑफ सप्लाई पे पे करना है। ओके ओके प्रिस्क्राइब मैनर में। एंड वैल्यू ऑफ सीजीएसटी, ये ये अंडरलाइन करना, value for CGST levy is based on transaction value under section 15। Okay, valuation जो होगा ओके यहाँ पे सेक्शन 15 में होगा। तो चलिए अगर मैं सेक्शन 9(1 को यहाँ पे डिवाइड करूं तो पहला चार्ज कब आएगा, दूसरा टैक्सेबल किसको पे करना पड़ेगा, वैल्यू क्या होगी। ओके, एक जनरल आइडिया दिया, ये सब आपको पता है। पर देखो हो सकता है कि अभी डिस्कशन स्लो हो गया होगा, लेकिन धीरे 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 बहुत मजा आएगा आपको, बहुत मजा आएगा। सिर्फ ट्रैक मत छोड़ना, ट्रैक मत छोड़ना और बिल्कुल टाइम पास मत करना, ठीक है। आपको यहाँ पे वैल्यू जो होगा सेक्शन 15 से होगा। उसके बाद में नेक्स्ट वो कहते हैं रेट फॉर सीजीएसटी। अब सेक्शन 9(1 कहता है कि सीजीएसटी का रेट क्या होगा। The rate of CGST as determined by government on recommendation of GST Council, but maximum rate is 20%. मतलब क्या, वैसे तो रेट वो होगा जो जीएसटी काउंसिल रिकमेंड करेगा, पर 20% से ज्यादा नहीं होगा। सर ये पॉइंट नहीं समझा, मतलब ओके अगर आपका जनरल रेट है, ओके आपका जनरल रेट है यहाँ पे 5%, 12%, 18% और 28%, ठीक है। तो वो क्या कहते हैं, सीजीएसटी का रेट जो जीएसटी काउंसिल रिकमेंड करेगा, मतलब यहां पे ध्यान से सुनिएगा, ओके सीजीएसटी काउंसिल रिकमेंड करेगा मतलब यहां पे जैसे 5% होगा तो 2.5%, 6%, 9% एंड 14%, यानी किसी भी हालत में आपका रेट 20% से ज्यादा नहीं होना चाहिए सीजीएसटी का, और नहीं है 20% से ज्यादा। और एसजीएसटी का भी रेट आपका 20% से ज्यादा नहीं होना चाहिए, तो अभी फिलहाल 2%, 6%, 9% और 14%, ओके इससे ज्यादा नहीं है। मतलब मैक्सिमम रेट फ्यूचर में अगर रहेगा तो मैक्सिमम 20% रेट रहेगा, उससे ज्यादा आपका रेट नहीं हो सकता सीजीएसटी का और एसजीएसटी का। अगर हम आईजीएसटी की बात करें तो मैक्सिमम 40% रहेगा, उससे ज्यादा आईजीएसटी का रेट नहीं रहेगा। तो चलिए ये था regarding to rate of CGST. उसके बाद में नेक्स्ट अगर हम बात करें यहां पे तो सेक्शन 9(2 क्या कहता है, सॉरी 9(1 हमने सीजीएसटी के बारे में देखा। अब सिमिलर प्रिंसिपल पे सेक्शन 5, अगर हम सेक्शन 5 बात करें तो सेक्शन 5 यहां पे सेक्शन 5 अगर हम बात करें तो लेवी ऑफ आईजीएसटी, और आईजीएसटी आपका इंटरस्टेट सप्लाईज ऑफ गुड्स और सर्विसेज पर लगेगा। आईजीएसटी में आपका वैल्यूएशन सेक्शन 15 से होगा और मैक्सिमम रेट आपका आईजीएसटी का 40% होगा। फ्यूचर में 40% आ सकता है, लेकिन अभी जो रेट है बेटा ओके आईजीएसटी का मैक्स टू मैक्स रेट 28% है। ओके, तो ये हमने देखा आईजीएसटी का। उसके बाद में नेक्स्ट अगर हम बात करें सेक्शन 9 क्या कहता है, सेक्शन 9 ये कहता है कि यहां पे ओके 9(2 में अगर हम सेक्शन 9(2 ले तो 9(2 में ये कहा गया है कि CGST, IGST on supply of certain items such as petroleum crude, high speed diesel, motor spirit, natural gas, aviation turbine fuel has not been levied yet. Okay, और ये लेवी होगा on recommendation of GST Council. Okay, ये एक्ट में भी कहा है और एक ये कॉन्स्टिट्यूशन में भी कहा है। जब जीएसटी काउंसिल का रिकमेंडेशन आएगा सुनना, तब इस आइटम्स पे जीएसटी लगाई जाएगी। ओके, तो चलो ये टेबल कंप्लीट कर लेते हैं। ये टेबल बहुत इंपॉर्टेंट है, इस टेबल में सारा एनालिसिस हो जाएगा। ओके, मुझे ये बताओ, alcoholic liquor for human consumption क्या जीएसटी है? नहीं, जीएसटी नहीं है उसके ऊपर। एक बार रिवाइज हो जाएगा, हमने ओके कॉन्स्टिट्यूशन के प्रोविजन में भी देखा था, जीएसटी नहीं है। क्या एक्साइज ड्यूटी है? यस, सेंट्रल एक्साइज है, सॉरी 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 स्टेट एक्साइज है, यहां लिखो स्टेट एक्साइज है। वैट है? यस। सीएसटी है? यस। ओके, वैट सीएसटी है। पेट्रोलियम प्रोडक्ट में petroleum crude, high speed diesel, motor spirit, natural gas, aviation turbine fuel, GST है? फिलहाल नहीं है, जीएसटी नहीं है। इस पे सेंट्रल एक्साइज है, लिखो वहां पे सेंट्रल एक्साइज, सेंट्रल एक्साइज है, वैट भी है और सीएसटी भी है। ओके, वैट भी है और सीएसटी भी है। ये जीएसटी के स्कोप में नहीं आता है। उसके बाद में टोबैको एंड टोबैको प्रोडक्ट, अगर हम बात करें टोबैको और टोबैको प्रोडक्ट, तो ये टोबैको और टोबैको प्रोडक्ट यहाँ पे जीएसटी लगता है? Yes, yes, this is important. GST लगता है? यस। एक्साइज लगता है? यस। सेंट्रल एक्साइज लगता है, लिख दो वहां पे, एक बार रिवाइज हो जाएगा आपका। और जहां जीएसटी लगता है फिर वैट और सीएसटी नहीं लगेगा, नो एंड नो, वैट और सीएसटी नहीं लगेगा। उसके बाद में opium, Indian hemp, other narcotic drugs and narcotics, क्या जीएसटी लगता है? यस, जीएसटी लगता है। और इसके ऊपर स्टेट एक्साइज लगेगा, इसके ऊपर स्टेट एक्साइज लगेगा और वैट और सीएसटी नहीं लगेगा। वैट और जहाँ जीएसटी लगेगा वहाँ वैट सीएसटी नहीं लगता है। और बाकी ऑल अदर गुड्स और services, okay, all other goods और आप लिख सकते हो सर्विसेज, ओके, बाकी केस में ओनली जीएसटी लगेगा, बाकी कुछ भी नहीं लगेगा, ओनली जीएसटी लगेगा। ओके, तो ये टेबल में सेक्शन 9 भी वही बात कहता है जो हमने कॉन्स्टिट्यूशन में देखा, और सेक्शन 9 सब सेक्शन 2 ये कहता है कि पेट्रोलियम प्रोडक्ट पे जीएसटी तब आएगा, ओके, जब जीएसटी काउंसिल रिकमेंड करेगा। अल्कोहलिक लिकर पे जीएसटी फिलहाल नहीं है। बाकी का एनालिसिस हमने कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन में देखा था। ओके, आई होप आपको ये समझा होगा। उसके बाद में एक अगर हम स्पेशल डिस्कशन करें तो GST on imported goods, I repeat, GST on imported goods, all imports are treated as interstate supply. Okay, ये, अ, डिस्कशन थोड़ा यहाँ पॉइंट वाइज समझ लो, ओके, क्योंकि ये सेक्शन 5 में अगर आपको सेक्शन लिखना है तो सेक्शन 5 में ये कवर किया गया है। ओके, इंपोर्ट इंटरस्टेट सप्लाई माना जाएगा और IGST levied on imported goods in addition to custom duties, यानी बेसिक कस्टम ड्यूटी तो लगती है इंपोर्टेड गुड्स पे, साथ साथ में आईजीएसटी लगेगा। Imported integrated tax on imported goods follow the provision of Custom Tariff Act 1975 and collected as a SCD 37, collected as a SCD 37 और जीएसटी कंपेंसेशन से एससीडी 39 के फॉर्म में कलेक्ट होगा। मतलब, मतलब हम कस्टम्स में इसको डिटेल में देखेंगे। जब आप गुड्स इंपोर्ट करोगे, जब आप गुड्स इंपोर्ट करोगे तो बीसीडी, बीसीडी मतलब बेसिक कस्टम ड्यूटी तो लगेगा ही लगेगा, बेसिक कस्टम ड्यूटी लगेगा ही लगेगा। और इसके ऊपर आईजीएसटी एक्ट में, सुनना ध्यान से, इसके ऊपर आईजीएसटी एक्ट में यहाँ पे सेक्शन 5 में इंपोर्ट ट्रांजैक्शन पे आईजीएसटी लगता है और वो लगता है ACD, ACD 37 additional custom duty 37 equals to IGST और ACD 39, okay, ACD 39 equals to GST cess, GST cess. तो आपको ये जो एसीडी लगेगा इंपोर्टेड गुड्स में, आईजीएसटी लगेगा, वो एसीडी फॉर्म में लगेगा, ओके, वो यहाँ पे कहना चाहते हैं। तो यहाँ पे अगर आपका इंपोर्ट एक्सपोर्ट होगा तो वो आईजीएसटी इस फॉर्म में आपको लगाया जाएगा। चलिए अब आपको बेटा यहाँ पे एक चार्ट ड्रॉ करना है। चलो मेरे साथ फटाफट वो चार्ट ड्रॉ करेगा। सभी स्टूडेंट्स यहाँ पे ड्रॉ करेंगे मेरे साथ charts. Are you ready, yes और नो? चलो मैं आपको चार्ट बता देता हूँ यहाँ। चलिए आ जाइए यहाँ पे। आ, नोट्स में, नोटबुक में <clears throat> ये पेज नंबर डालिए, टाइटल दीजिए सेक्शन 9 और आपको ये चार्ट ड्रॉ करना है। वर्टिकल पेज लेना है, सभी मेरे साथ कनेक्ट हो जाओ। वर्टिकल पेज लेना है, ठीक है, और आपके नोटबुक में चार्ट ड्रॉ करना है। डन। अब देखो, लिखो सेक्शन 9(1, nine one charging section लिखो वहां पे, सेक्शन नाइन वन चार्जिंग सेक्शन। इसको तीन पार्ट में डिवाइड करो, तीन पार्ट में डिवाइड करो सेक्शन नाइन वन को, ठीक है। नाइन वन पहले पार्ट में लिखो लेवी, पहले पार्ट में लिखो लेवी, सेकंड पार्ट में लिखो यहाँ पे कलेक्शन, सेकंड पार्ट में लिखना कलेक्शन, एंड थर्ड पार्ट में person liable to pay tax, pay tax लिखा आपने, person liable to pay tax. अब लेवी में आपको फर्दर थ्री पार्ट करना है और पहले पार्ट को ज़्यादा स्पेस रखना है। लेवी में further three part, sir collection और person liable to pay tax इसमें कुछ नहीं आना है इसमें। अच्छा एक काम करो, पहले इधर लिख लो, पहले इधर लिख लो, बाकी का स्पेस आप यूज कर सकते हो। Collection in a manner as prescribe, in a manner as prescribe, और person liable to pay tax, person liable to pay tax में टैक्सेबल पर्सन, टैक्सेबल पर्सन। लो फटाफट चार्ट ड्रॉ करो, मैं टाइम नहीं दूंगा आपको। टैक्सेबल पर्सन ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, इसके ऊपर हमारा डिस्कशन होने वाला है। Person liable to pay tax is taxable person. चलो अब आते हैं लेवी। लेवी में चार्ज किसके ऊपर है, वैल्यू क्या होगी और रेट क्या हो गया, रेट क्या हो गया। पहले ओके वैल्यू और रेट लिख लो, उसके बाद में बाकी का स्पेस चार्ज के लिए यूज करेंगे। वैल्यू सेक्शन 15 से फिक्स होगा, वैल्यू सेक्शन 15 से फिक्स होगा। बेटा कोई टाइम पास नहीं, कोई टाइम पास नहीं, ठीक है। रेट अगर सी जी एस टी है तो मैक्स 20%, फिलहाल 20% अप्लीकेबल नहीं है पर मैक्स 20%। एस जी एस टी है तो मैक्स 20%, अभी तो मैक्स 14 ही है, 14 14 28, ओके। और आई जी एस टी है तो मैक्स 40%, आई जी एस टी है तो मैक्स 40%। डन।
और वैल्यूएशन सेक्शन 15 से होगा। अब आ जाओ चार्ज में। चार्ज में यहाँ पे, यहाँ अगर सीजीएसटी एक्ट है, सीजीएसटी एक्ट या एसजीएसटी एक्ट है तो चार्ज सेक्शन 9 कहता है सीजीएसटी और एसजीएसटी में, सेक्शन 9(1 कहता है इंट्रास्टेट, ओके, सेक्शन 9(1 कहता है ऑल इंट्रास्टेट सप्लाई, ऑल इंट्रास्टेट सप्लाई। अगर आपका आईजीएसटी एक्ट है तो सेक्शन 5(1 कहता है ऑल इंटरस्टेट, इंटरस्टेट सप्लाई, ऑल इंटरस्टेट सप्लाई। लिखो फटाफट लिखो, ऑल इंटरस्टेट सप्लाई ऑफ गुड्स और सर्विसेज और बोथ, ओके, ऑफ गुड्स और सर्विसेज और बोथ, ओके, ऑल गुड्स और सर्विसेज और बोथ एक्सेप्ट, एक्सेप्ट अल्कोहलिक लिकर, एल मतलब alcoholic liquor for human consumption, for human consumption, alcoholic liquor for human consumption. और नीचे 9(2 कहता है, ओके, सेक्शन 9(2 या 5(2 कहता है, 9(2 या 5(2 कहता है, लिखो, for following goods, for following goods GST is leviable when recommendation, recommendation is given by council, recommendation is given by council. उसमें लिखो, लिखो, प्रैक्टिस होगी। First petroleum crude, petroleum crude, second high speed diesel.
थर्ड मोटर स्पिरिट मतलब petrol. Fourth natural gas, be careful, natural gas, liquid petroleum gas नहीं, उस पर जीएसटी आता है, नेचुरल गैस होना चाहिए, बायोगैस जीएसटी आता है, नेचुरल गैस होना चाहिए। And fifth ATF, aviation turbine fuel, ATF aviation turbine fuel. और इसको ऐसा कंबाइन करके आप साइड में लिख सकते हो, इसे नॉन टैक्सेबल सप्लाई भी कहा जाता है, non taxable supply, that is no levy of GST. Section 9 में लेवी ही नहीं है, आई रिपीट, सेक्शन 9 में लेवी ही नहीं है, no levy of GST. Okay, non taxable supply, that is no levy of GST. ठीक है, ये कंप्लीट चार्ट ऐसा आ रहा है। चार्ट का आपको ये स्क्रीनशॉट ले लेना है। ओके, सेक्शन 9(1 चार्जिंग सेक्शन। चलिए सेक्शन 9(1 को मैं समझा देता हूं, ध्यान से देखिएगा। सेक्शन 9(1 क्या कहता है, बहुत इंपॉर्टेंट है पूरा फ्लो, क्योंकि सारे चैप्टर इस चार्ट 9(1 से कनेक्ट होने वाले हैं, इसलिए इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ध्यान दीजिएगा। सेक्शन 9(1 क्या कहता है, प्लीज प्लीज प्लीज, कोई टाइम पास नहीं, सभी ध्यान दो, जस्ट मिनट, सभी ध्यान दो। यहां पे पूरा जीएसटी लॉ हम तीन पार्ट में डिवाइड कर रहे हैं, levy, collection and person liable to pay tax. First create the charge, collect the charge and okay pay the tax. जहां तक है collection, collection in such a manner as prescribe होगा, जिसके लिए एक चैप्टर पढ़ेंगे टाइम ऑफ सप्लाई। अगर आपको यहां पे ओके यहां देखना है तो इसके लिए एक चैप्टर पढ़ेंगे time of supply. Person liable to pay tax, तो person liable to pay tax taxable person, ये बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है टैक्सेबल पर्सन, जो हम आगे देखेंगे।
लेवी, अगर हम लेवी की बात करें तो चार्ज आएगा इंट्रास्टेट या इंटरस्टेट सप्लाई, सेक्शन 9151। ओके, इंट्रास्टेट या इंटरस्टेट सप्लाई पे चार्ज आएगा जिसकी वैल्यू सेक्शन 15 में डिटरमाइन होगी। ओके, सेक्शन 15 में कंप्लीट वैल्यूएशन चैप्टर पढ़ेंगे। जहां तक रेट है मैक्स टू मैक्स 40% रहेगा, 20 20 या 40% रहेगा। ओके, अब ये क्या कहते हैं, ऑल इंट्रास्टेट और इंटरस्टेट सप्लाई ऑफ गुड्स और सर्विसेज, इंडिया के सारे गुड्स और सर्विसेज पे जीएसटी लगाएंगे। ओके, सारे गुड्स और सर्विसेज पे जीएसटी लगाएंगे, लेकिन छह ऐसे आइटम्स है जिसके ऊपर फिलहाल जीएसटी नहीं लगेगा। Alcoholic liquor for human consumption और सेक्शन 92 या 52 के हिसाब से पांच पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स जिसपे जीएसटी की लेवी नहीं होगी, ओके, उसे नॉन टैक्सेबल सप्लाई कहा जाएगा। और भाई साहब ओके, ये तो मैंने इंडिविजुअल चार्ट आपसे ड्रॉ करवाया, यही चार्ट हमारे चार्ट बुक में है। ओके, फिर यही चार्ट हमारे वॉल चार्ट में, और वॉल चार्ट में तो मैंने एक एक चैप्टर इसके नीचे अटैच किया है। वैल्यूएशन के नीचे वैल्यूएशन का चैप्टर, कलेक्शन के नीचे टाइम ऑफ सप्लाई का चैप्टर, ओके, टैक्सेबल पर्सन के लिए पूरा reverse charge, normal charge, payment of tax, okay, और सप्लाई के नीचे पूरा सप्लाई का चैप्टर। तो वॉल चार्ट आपको ऐसे पूरे चैप्टर कनेक्ट करके देगा, पूरे चैप्टर कनेक्ट करके देगा, और चार्ट बुक आपको जो है ओके एक एक चैप्टर का चार्ट कनेक्ट करके देगा। आगे आगे देखिए होता है क्या। ओके, तो नोट्स आपको पॉइंट वाइज मैनर में पॉइंट्स बताएगी, चार्ट्स आपको कंप्लीट व्यू देगा, और वॉल चार्ट डेली आपके कनेक्शन लगाएगा। और इस तरह से जीएसटी हम पढ़ेंगे। इस बार 80 पार, बोलिए इस बार क्या 80 पार, वेरी गुड। इस तरह से पूरा जीएसटी पढ़ा जाएगा। ओके चलो भाई, तो आपने ये चार्ट निकाला। ओके, ये चार्ट आ, आपने बहुत अच्छे से निकाल लेना है। ओके, यहाँ पे चलिए, यहाँ पे एक ब्रेक लेते हैं छोटा सा, और remaining discussion after short break. Done? Okay.
चलिए बेटा, नेक्स्ट एक कॉन्सेप्ट लिया है मैंने जो मुझे ऐसा लगता है कि अभी बेसिक लेवल पे आपको ये डिस्कस करना जरूरी है। बाकी डिटेल डिस्कशन तो हम जो है आईजीएसटी एक्ट में करेंगे। कॉन्सेप्ट है zero rated supply, very important, zero rated supply under IGST act. बाकी डिटेल डिस्कशन जब मैं आईजीएसटी एक्ट पढ़ाऊंगा तो उसमें तो कवर करूंगा ही, ठीक है। <clears throat> Zero rated supply means any of the following supplies of goods or services or both, namely, जब भी आप जीएसटी लॉ पढ़ोगे तो नीचे दिए गए दो सप्लाई को ही जीरो रेट बोला जाएगा। एक बार बोलो मेरे साथ, जब भी आप जीएसटी एक्ट पढ़ोगे और जब जब भी वर्ड जीरो रेट आएगा तो नीचे दिए गए दो सप्लाई को ही जीरो रेट बोला जाएगा। पहला, एक्सपोर्ट ऑफ गुड्स और सर्विसेज। सोए होगे तो जाग जाओ। जो गुड्स और सर्विसेज एक्सपोर्ट हो गए उनको जीरो रेट बोला जाएगा। और सप्लाई ऑफ गुड्स और सर्विसेज और both to special economic zone developer और SEZ unit, supply of goods और सर्विसेज बोथ टू, टू को ऐसा हाईलाइट करना, टू एसईजेड और यहाँ पे डेवलपर और यूनिट्स, इसको जीरो रेटेड बोला जाएगा।
Zero rated supply is allowed without payment of GST. Government के दो लोग लाडले हैं और गवर्नमेंट इन लाडलों को बहुत प्यार करना चाहती है और लड़ा लड़ा के यहां पे इनको टैक्स बेनिफिट देना चाहती है। कौन से दो लोग लाडले हैं? इंडिया का कोई भी बंदा गुड्स और सर्विसेज एक्सपोर्ट करेगा भाई, हैं, ओके, गुड्स और सर्विसेज एक्सपोर्ट करेगा तो उसको हम विदाउट ड्यूटी, उसका रेट जीरो कर देंगे और विदाउट ड्यूटी उनको एक्सपोर्ट करने देंगे, यानी एक्सपोर्ट पे आईजीएसटी नहीं लगाएंगे। दूसरा, अगर आप एसईजेड को सप्लाई करते हो तो वो सिचुएशन में आपको जीरो रेट कर दिया जाएगा। ये दो लोग हमारे लाडले, लेकिन अगर आपको ये जीरो रेट लेना है तो कुछ कंडीशंस आपको फुलफिल करनी पड़ेगी और वो कंडीशंस दी है कहां पे? वो कंडीशंस दी है आईजीएसटी एक्ट में। भाई साहब ओके, ये एसईजेड क्या होता है? ओके, अब यहां सप्लाई टू और फ्रॉम एसईजेड, थोड़ा ये कॉन्सेप्ट समझ लेते हैं। एसईजेड एक ऐसा जोन बनाया जाता है, ओके, ये कॉन्सेप्ट को समझना। एसईजेड एक ऐसा जोन बनाया जाता है जो स्पेशली एक्सपोर्ट्स के लिए होता है। वहां सारा इंफ्रास्ट्रक्चर, फैसिलिटीज, ओके, पूरे, पूरा पूरा जो यहाँ पे एक्सपोर्ट के लिए जरूरी है सब कुछ वहां अरेंज किया जाता है। लाइक हमारा मॉल, मॉल में दुनिया भर के ब्रांड्स होते हैं, पर मॉल ऐसा बनाया जाता है बॉस कि सभी इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटी देख के लोग ज्यादा से ज्यादा मॉल में आए। वैसे एसईजेड में होता है, एक्सपोर्ट्स के लिए बनाया जाता है। इनका ऑब्जेक्ट होता है गुड्स मैन्युफैक्चर करो और एक्सपोर्ट करो, गुड्स मैन्युफैक्चर करो और एक्सपोर्ट करो। आपको सारी फैसिलिटीज इंफ्रास्ट्रक्चर वहां दी जाएगी कम कॉस्ट पे, गवर्नमेंट के इंसेंटिव्स पे। और एसईजेड एक्ट स्पेशल बनाया गया है। ये एसईजेड जोन होता है, होता है इंडिया में ही है, लेकिन इसे स्पेशल आइलैंड माना जाता है। होता है इंडिया में ही है पर स्पेशल आइलैंड माना जाता है क्योंकि इंडिया के बहुत सारे एक्ट इस एसईजेड जोन को नहीं लगते, लेबर लॉ नहीं लगता है और दुनिया भर वो फैक्ट्री एक्ट नहीं लगता है, दुनिया भर के एक्ट इसको नहीं लगते। इसको सिर्फ एक ही एक्ट लगता है, स्पेशल इकोनॉमिक जोन एक्ट। ये बहुत बड़ा बेनिफिट है इंडस्ट्री के लिए, स्पेशली एक्सपोर्टर। फिर इसमें सैमसंग आएगा, एलजी आएगा, ओके, दुनिया भर की कंपनीज, वर्लपूल आएगा, दुनिया भर के फैक्ट्रीज अपने सेटअप करेंगे ये जोन में, सो that दूसरे कोई एक्ट इनको ना लगे, एक ही एक्ट लगे, सिंगल विंडो स्कीम रहे और गुड्स यहां से एक्सपोर्ट हो जाए। इसको कह जाते हैं एसईजेड। एक होता है एसईजेड डेवलपर। डेवलपर मतलब रिलायंस। रिलायंस पूरा जोन डेवलप कर रहा है खर्चा लगा के, और उसमें फिर यूनिट्स आते हैं, एलजी का यूनिट आता है, सैमसंग का यूनिट आता है, वर्लपूल का यूनिट आता है। जैसे एक होता है मॉल, मॉल कोई डेवलप करता है और उस मॉल में ब्रांड्स आते हैं। वैसे डेवलपर ऑफ एसईजेड होता है और उसके बाद में यूनिट्स ऑफ एसईजेड होते हैं। चलिए भाई, अब उसके बाद में यहां पे आपका सवाल होगा कि, अ, जीरो रेटेड सप्लाई कब बोला जाता है।
अगर कोई डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरर या सर्विस प्रोवाइडर, ओके, डोमेस्टिक है और ये एसईजेड डेवलपर को सप्लाई कर रहा है या यूनिट्स को सप्लाई कर रहा है, तो ये जीरो रेट में क्लासीफाई होगा। मतलब ओके, ये जो सप्लाई एसईजेड को हो रहा है, सप्लाई ऑफ गुड्स और सर्विसेज टू एसईजेड, टू एसईजेड, तो ये क्लासी लिखो वहां पे टू एसईजेड, तो ये क्लासीफाई होता है जीरो रेट में। एक्सपोर्ट तो होता ही है, ओके, पर एसईजेड को सप्लाई करना ये भी जीरो रेट में क्लासीफाई होता है। मतलब, मतलब इंडिया का कोई भी सप्लायर अपनी गुड्स और सर्विसेज एसईजेड को दे सकता है विदाउट पेमेंट ऑफ टैक्स। ये विदाउट पेमेंट ऑफ टैक्स ही मतलब जीरो बोला जाता है। ओके, ये विदाउट पेमेंट ऑफ टैक्स का मतलब ही जीरो रेट बोला जाता है। ठीक है, कंफ्यूजन हो सकता है, sir what is the difference between exempt rate and zero rate, nil rate and zero rate. Okay, इसका स्पेशल चार्ट मैं आगे लूंगा, अगर आपके डाउट्स हो गए तो थोड़ा रुक जाना। ओके, मैं बहुत अच्छा चार्ट लूंगा और बहुत अच्छे से समझा दूंगा। इन बिटवीन डाउट मत पूछो, कॉन्सेप्ट को कंप्लीट होने दो, एक आदत लगा लेना। ओके, कॉन्सेप्ट को कंप्लीट होने दो। इसको कहा जाता है जीरो रेट। लेकिन ख्याल रहे, जो डोमेस्टिक एरिया से एसईजेड को सप्लाई हो रहा है टू होना चाहिए, तो उसको विदाउट पेमेंट ऑफ टैक्स, और this without payment of tax generally called as zero rate. ठीक है, उसके बाद में सर कभी-कभी एसईजेड के यूनिट्स के ऑर्डर कैंसिल हो जाती है। अगर ये ऑर्डर कैंसिल हो जाती है तो डोमेस्टिक क्लियरेंस करना पड़ता है। जनरली एसईजेड में जो गुड्स बनता है वहां बॉन्ड होता है कि वो एक्सपोर्ट ही करेंगे, और वो एक्सपोर्ट करेंगे, अगर वो एक्सपोर्ट करते हैं तो वो भी जीरो रेट होता है, क्योंकि एक्सपोर्ट जीरो रेट है, ये भी जीरो रेट ही होता है, एक्सपोर्ट होता है तो। लेकिन अगर कोई माल कैंसिल हो गया, डिफेक्टिव हो गया, डोमेस्टिक क्लियरेंस करना है, और अगर ये डोमेस्टिक क्लियरेंस कर रहा है, ध्यान सुनिएगा, अगर ये डोमेस्टिक क्लियरेंस करना है, ऐसा एरो बता रहा, अगर ये डोमेस्टिक क्लियरेंस कर रहा है तो क्या इसके ऊपर टैक्स आता है? यस, इसके ऊपर डोमेस्टिक क्लियरेंस करता है, ये सप्लाई बोला जाएगा, it is a supply. And second, यहां पे जीएसटी इज पेबल, और यहां लगता है आईजीएसटी, यहां लगता है IGST is, IGST is payable. Okay, ये आईजीएसटी लगता है एज पर आईजीएसटी एक्ट। एसईजेड से कोई भी गुड्स इंडिया में क्लियर होगा तो वो सप्लाई माना जाएगा, ओके, और वो इंटरस्टेट सप्लाई माना जाएगा, इंटरस्टेट सप्लाई माना जाएगा, उसके ऊपर आईजीएसटी पे होगा। ऊपर भी ये भी इंटरस्टेट सप्लाई है पर जीरो रेट है, ये इंटरस्टेट सप्लाई है, अगर आपको लिखना होगा तो वो भी इंटरस्टेट ही है एज पर आईजीएसटी एक्ट, पर जीरो रेट है। और ये भी सप्लाई इंटरस्टेट माना जाएगा, पर इसको जीरो रेट का बेनिफिट नहीं मिलेगा, आईजीएसटी पेबल, ओके, और यहां पे लिख देना no benefit of zero rate.
No benefit of zero rate, मतलब आपके ऊपर जीएसटी देना पड़ेगा। चलिए भाई, तो ये जो हुआ यहाँ पे एक एसईजेड का कॉन्सेप्ट मैंने ये पिक्टोरियल प्रेजेंटेशन से आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश की। भाई समझा कि नहीं समझा प्लीज बताइए। ओके, ये समझा कि नहीं समझा प्लीज बताइए। I hope you understood. Okay, no doubt zero rate, exempted rate, nil rate, इनमें डिफरेंस क्या है हम आगे लेंगे, हम आगे लेंगे। चलो अब एक सवाल आ सकता है कि इसको इंटरेस्ट रेट क्यों माना जाता है? भाई साहब इसको इंटरेस्ट रेट इसलिए माना जाता है क्योंकि एसईजेड एक स्पेशल आइलैंड माना जाता है, मतलब ऐसा माना जाता है कि इंडिया के बाहर है, है इंडिया में, पर ऐसा माना जाता है एज पर लॉ कि इंडिया के बाहर है, इसलिए उसको इंटरेस्ट रेट का ट्रीटमेंट दिया हुआ है। Any supply to SEZ is called as interstate supply as per section 75 of IGST Act. हम आगे देखेंगे। डन। चलो तो यहाँ पे in this way we have completed chapter 1 of GST. GST का चैप्टर 1 हमने यहाँ पे खत्म किया, ठीक है। चलिए दोस्तों आ जाओ चैप्टर 2 पे, कॉन्सेप्ट ऑफ सप्लाई। आ जाओ चैप्टर 2 पे, कॉन्सेप्ट ऑफ सप्लाई। इसमें इस चैप्टर में हम क्या पढ़ने वाले हैं, मेनली जो भी रिलेवेंट डेफिनेशन है यहाँ देखेंगे। उसके बाद में meaning and scope of supply, yes meaning and scope of supply यहाँ देखा जाएगा। फिर schedule 1, schedule 2, schedule 3 related to section 7, supply leviable to GST और नॉट, कौन कौन से सप्लाई जीएसटी में नहीं आते हैं। सेक्शन 8 कंपोजिट सप्लाई और मिक्स सप्लाई, उसका हम डिस्कशन करेंगे एडवांस लेवल पे। इंटर लेवल पे तो आपने किया है, लेकिन मैं एडवांस लेवल पे मतलब बेसिक भी करूँगा और एडवांस लेवल का भी डिस्कशन करूँगा। उसके बाद में classification under GST for goods और सर्विस और उससे रिलेटेड क्लैरिफिकेशन भी हम देखेंगे, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे ये चैप्टर का हम डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कुछ डेफिनेशन देख लेते हैं। Section 2 subsection 84 person includes. Person की डेफिनेशन जीएसटी में क्यों इंपॉर्टेंट है, अभी अभी हमने देखा था सेक्शन 91, 91 में levy, assessment and collection. Collection में sorry levy collection and person liable to pay tax, collection and person liable to pay tax में लिखा हुआ है taxable person. Okay, taxable person. तो जीएसटी लायबिलिटी टैक्सेबल पर्सन पे आती है, तो ये समझना बहुत जरूरी है what do mean by person, ये समझना जरूरी है कि what do mean by person. तो सेक्शन सेवन सप्लाई स्टार्ट करने के पहले कुछ डेफिनेशंस हम यहाँ समझ लेते हैं। पर्सन इंक्लूड्स यहाँ individual, HUF, company, firm, LLP, AOP BOI. AOP BOI मतलब एसोसिएशन ऑफ पर्सन और body of individual, any establishment और corporation under the act, any body corporate, registered cooperative society, local authority, central और स्टेट गवर्नमेंट, इंपॉर्टेंट, गवर्नमेंट भी पर्सन मानी जाएगी, सोसाइटी, ट्रस्ट और लास्ट में any artificial judicial person not falling within any of the above. मतलब थोड़ा इस कॉन्सेप्ट को समझ लो। ये बाकी सारी चीजें तो पता है, इनकम टैक्स में भी सेम है। Okay, society, cooperative society, body corporate, local authority. आपको एक सवाल मैं पूछता हूं कि यहाँ पे क्या ट्रस्ट को जीएसटी देना पड़ेगा? यस, ये भी पर्सन है। सोसाइटी को देना पड़ेगा? हाँ। कोऑपरेटिव सोसाइटी को देना पड़ेगा? हाँ। क्या गवर्नमेंट को खुद को ही जीएसटी देना पड़ेगा? हाँ। अगर गवर्नमेंट कोई गुड्स और सर्विसेज सप्लाई कर रही है तो वो भी पर्सन माना जाएगा और उसको भी जीएसटी देना पड़ेगा। एलएलपी हो, फर्म हो, सारे पर्सन के डेफिनेशन में आया, किसी को नहीं छोड़ा। और आखिरी में तो ऐसा वर्ड यूज कर लिया, ओके, आखिरी में ऐसा वर्ड यूज कर लिया, ट्रस्ट तो पर्सन रहेगी, यानी ये ख्याल रखना कि अगर कोई ट्रस्ट सप्लाई करे गुड्स और सर्विस का तो उसका भी जीएसटी आएगा। और लास्ट तो कहते हैं any artificial judicial person not falling in any of the above criteria, मतलब कोई अगर नया पर्सन आ जाए, ओके, जो फ्यूचर में डेवलप हो जाए, जैसे एलएलपी डेवलप हुआ पिछले दस पंद्रह साल में, वन पर्सन कंपनी डेवलप हुआ, अगर फ्यूचर में कोई नई एंटिटी डेवलप हो जाए तो उसको भी कवर कर लिया जाएगा पर्सन की डेफिनेशन में। एग्जाम के हिसाब से देखा जाए तो ये डेफिनेशन आपको नहीं पूछी जाएगी, क्योंकि ये डेफिनेशन बहुत ही यहाँ पे यू ओके जनरल डेफिनेशन है जो इनकम टैक्स में भी ये भी है। पर यहाँ ख्याल रखने लायक क्या बात है, सारे सारे लोगों को कवर कर लिया, जीएसटी में किसी को नहीं छोड़ा जाएगा और आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन कोई भी होगा तो कवर कर लिया जाएगा। याद रखने लायक पॉइंट दो है। ओके, पर्सन इंक्लूड्स इनकॉर्पोरेटेड और नॉन इनकॉर्पोरेटेड एओपी और बीओआई। जो एओपी और बीओआई है इसके बारे में उन्होंने स्पेशली नोट, मैंने मतलब बेर एक्ट पढ़ोगे तो बेर एक्ट में उन्होंने वहीं दे दिया है, मैंने नीचे कवर किया है। ओके, और वो ये कवर किया है कि एसोसिएशन ऑफ पर्सन और बॉडी ऑफ इंडिविजुअल वो इंडिया में इनकॉर्पोरेटेड हो या ना हो, मतलब इंडिया में वो रजिस्टर्ड हो या ना हो। अगर कोई अनरजिस्टर्ड क्लब है, ओके, अगर कोई अनरजिस्टर्ड जॉइंट वेंचर है, कोई अनरजिस्टर्ड यहाँ पे एसोसिएशन ऑफ पर्सन है या बॉडी है, तो अनरजिस्टर्ड बॉडी भी पर्सन मानी जाएगी। ये हमारा बिल्कुल भी क्राइटेरिया नहीं है कि वो इनकॉर्पोरेटिव होना चाहिए। दूसरा, एओपी, बीओआई और body corporate incorporated whether in India और आउटसाइड इंडिया। ओके, मतलब आपका एओपी और बीओआई वो इंडिया में इनकॉर्पोरेटेड हो या बाहर वाले, ओके, बाहर वाला बाहर इनकॉर्पोरेटेड हो, इंडिया में ब्रांच हो। जैसे कोई बॉडी कॉर्पोरेट है, बाहर इनकॉर्पोरेटेड होगा, बाहर रजिस्टर्ड होगा, पर उसकी ब्रांच होगी या वो सर्विसेज यहाँ दे रहा होगा तो जीएसटी आ सकता है। मतलब इन शॉर्ट, इन शॉर्ट ओके, सब कुछ उन्होंने पर्सन के डेफिनेशन में कवर कर लिया है, पर्सन की डेफिनेशन में कवर कर लिया है। तो ये डेफिनेशन थी पर्सन की बेटा। ओके, उसके बाद में नेक्स्ट यहाँ पे अगर हम देखें तो next definition which is very very important, और वो है टैक्सेबल पर्सन। ओके, वो है टैक्सेबल पर्सन, ठीक है। Taxable person means a person who is registered or liable to registered under section 22 और section 24 of GST Act. Okay, अब थोड़ा ये कॉन्सेप्ट को समझना। पर्सन की डेफिनेशन तो हमने ऊपर देखी, लेकिन सेकंड है टैक्सेबल पर्सन यानी क्या, क्योंकि जीएसटी लायबिलिटी अगर आप टैक्सेबल पर्सन होगे तो ही जीएसटी लायबिलिटी आएगी। ध्यान सुनना, अगर आप टैक्सेबल पर्सन होगे तो सेक्शन 9(1 में जीएसटी लायबिलिटी आएगी। सर ओके, अब देखो ये वर्डिंग्स कैसे है। सर मैं पर्सन तो हूं, सर मैं पर्सन तो हूं पर टैक्सेबल पर्सन नहीं हूं, तो क्या मुझे जीएसटी देना पड़ेगा? आंसर इज नो। मतलब थोड़ा समझाता हूं, answer is no. Okay, intrastate supply, intrastate supply हुआ है ऑफ गुड्स और सर्विसेज, गुड्स और सर्विसेज बाय पर्सन, बाय पर्सन, ठीक है, और intrastate supply, intrastate supply of goods और सर्विसेज बाय टैक्सेबल पर्सन। भाई साहब ये दो वर्ड में बहुत फर्क है। सप्लाई तो दोनों कर रहे हैं, दोनों इंट्रास्टेट कर रहे हैं, पर अगर पर्सन करता है तो जीएसटी नहीं लगेगा, क्योंकि 9(1 कहता है, सुनो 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 मेरी बात सुनो, ओके, 9(1 कहता है, अगर आपको चार्ट याद आ रहा होगा तो 9(1 कहता है कि लायबिलिटी तभी आएगी जब टैक्सेबल पर्सन होगा। अगर टैक्सेबल पर्सन नहीं है तो जीएसटी नहीं आएगा, टैक्सेबल पर्सन होगा तो ही जीएसटी देना पड़ेगा। अब सर टैक्सेबल पर्सन बता दो, ओके, टैक्सेबल पर्सन है नहीं क्या? अगर आप टैक्सेबल पर्सन की डेफिनेशन देखते हो, ओके, टैक्सेबल पर्सन के आ जाते हैं डेफिनेशन में, मींस रजिस्टर्ड और लायबल टू रजिस्टर्ड। अब okay, means a person, okay, अगर आप देखोगे तो वो कहते हैं मींस अ पर्सन, ऐसा पर्सन। अब पर्सन मतलब वही जो आपने देखा, individual, H U F, firm, L L P, A O P, B O I, body corporate, okay, blah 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 blah, हर वो पर्सन जो डिफाइंड है, आइदर वो रजिस्टर्ड चाहिए।
आइदर वो रजिस्टर्ड चाहिए और लायबल टू रजिस्टर्ड चाहिए, लायबल टू रजिस्टर्ड चाहिए। Okay, under section liable to register under section 22 और section 24 of the GST act, CGST act. Okay, section 22, okay क्या कहता है आगे मैं पढ़ाऊंगा। Registration above threshold, above threshold, अगर आपका थ्रेशोल्ड से ज्यादा टर्नओवर है तो रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा। और 24 कंपलसरी रजिस्ट्रेशन, 24 कंपलसरी रजिस्ट्रेशन, ओके आपको 24 में कंपलसरी रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा, ठीक है। तो अब थोड़ा ध्यान से सुनना कि अगर किसी ने जीएसटी में रजिस्ट्रेशन ले लिया, जो अभी आसानी से मिल नहीं रहा है, ठीक है, अगर जीएसटी में रजिस्ट्रेशन ले लिया तो वो तो टैक्सेबल पर्सन हो गया और उसे जीएसटी देना पड़ेगा। नाउ नेक्स्ट, अगर वो लायबल टू रजिस्टर्ड है, कम ऑन, रजिस्ट्रेशन नहीं लिया पर वो लायबल टू रजिस्टर्ड हो गया, मतलब उसका एग्रीगेट टर्नओवर, उसका एग्रीगेट टर्नओवर 20 लैक्स, कुछ केस में 10 लाख, कुछ केस में 40 लाख, वो सेक्शन 22 में देखेंगे। अगर उसका एग्रीगेट टर्नओवर इतने लिमिट से ज्यादा हो गया, इतने लिमिट से ज्यादा हो गया और वो लायबल हो गया तो भी टैक्सेबल पर्सन माना जाएगा, इवन दो, इवन दो उसने यहां पे रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया है, रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया है। और दूसरा कंपलसरी रजिस्ट्रेशन, ओके सेक्शन 24 में कुछ केसेस है, कोई बताएगा एक आधा एग्जांपल कंपलसरी रजिस्ट्रेशन का, अगर इंटर लेवल का कुछ याद आता है तो। कंपलसरी रजिस्ट्रेशन कुछ केसेस है, अगर आपका कंपलसरी रजिस्ट्रेशन होता है तो वो केस में आप टैक्सेबल पर्सन माने जाओगे। चलिए ना, ओके कोई एग्जांपल बताएगा। अब इससे सिचुएशन क्या क्रिएट होती है? ओके, इससे सिचुएशन क्या क्रिएट होती है? आपको याद होगा कंपलसरी रजिस्ट्रेशन तो river charge, CTP casual taxable person, NRTP non resident taxable person. Okay very good. Okay आपको याद है इंटरस्टेट सप्लाई करते हो तो कंपलसरी रजिस्ट्रेशन लेने पड़ते हैं। ओके सेक्शन 24 में देखेंगे, अच्छी बात है आपको याद आ रहा है। अब यहां पे जहां तक देखा जाए, अब मुझे एक बेसिक सवाल आपसे पूछना है, देखते हो आपको जानकारी है क्या नहीं है। मेरा टर्नओवर 5 करोड़ है, सॉरी 5 करोड़ नहीं, 5 लाख है, मुझे बेसिक थ्रेशोल्ड 20 लाख का अवेलेबल है। बेसिक थ्रेशोल्ड 20 लाख मतलब 20 लाख तक मुझे जो है रजिस्ट्रेशन करने की जरूरत नहीं है, लॉ खुद कहता है सेक्शन 22 में, और मुझे टैक्स देने की जरूरत नहीं क्योंकि मैं रजिस्टर्ड ही नहीं हूं तो कहां से टैक्स दूंगा। अब पहला सिचुएशन है, okay person, person opting, opting for threshold, पहला सिचुएशन है पर्सन ऑप्टिंग फॉर थ्रेशोल्ड, ठीक है। अब ये पर्सन थ्रेशोल्ड के लिए ऑप्ट कर रहा है भाई, ध्यान से देखिएगा। अब पर्सन ऑप्टिंग फॉर थ्रेशोल्ड है मतलब 20 लाख का टर्नओवर ले रहा है, मतलब अगर जब तक उसका एग्रीगेट टर्नओवर, एग्रीगेट टर्नओवर 20 लाख क्रॉस नहीं होता है, ओके सेक्शन 22 के हिसाब से, सेक्शन 22 के हिसाब से no need to take registration, ये आपको पता है, no need to take रजिस्ट्रेशन, तो इसको अनरजिस्टर्ड पर्सन माना जाएगा। मैं शॉर्ट में नोट्स में भी यूआरपी वर्ड यूज करूंगा, अनरजिस्टर्ड पर्सन माना जाएगा। जब उसका एग्रीगेट टर्नओवर 20 लाख क्रॉस कर देगा तब वो रजिस्ट्रेशन, तब वो लायबल टू रजिस्टर्ड हो जाएगा, तब वो लायबल टू रजिस्टर्ड हो जाएगा। ओके, लायबल टू रजिस्टर्ड, सुनिएगा, लायबल टू रजिस्टर्ड हो जाएगा। डन भाई, समझ में आई बात। अब सवाल क्या है भाई, ये 20 लाख तक सप्लाई कर रहा है, इंट्रास्टेट सप्लाई कर रहा है, इंट्रास्टेट सप्लाई कर रहा है या इंटरस्टेट सप्लाई कर रहा है, क्या ये पहले 20 लाख तक उसके ऊपर जीएसटी आएगा या नहीं आएगा? प्लीज बताओ, पहले 20 लाख तक उसके ऊपर जीएसटी आएगा या नहीं आएगा? बहुत ही सिंपल सवाल है, जीएसटी आएगा या नहीं आएगा? बोलो please. Answer is no GST, answer is no GST. क्यों? क्योंकि सेक्शन 91 कहता है कि even though there is a supply, ध्यान से सुनिएगा, ये चार्ट बड़ा अच्छा चार्ट है, ओके, ऐसा ही मैंने आपको ओके चार्ट में बोर नहीं किया <laughs> ठीक है, ये चार्ट बड़ा इंटरेस्टिंग है। सेक्शन 91 कहता है चार्जिंग सेक्शन, और चार्जिंग सेक्शन कहता है कि देखो भाई, लेवी होगी, सप्लाई होगा, सब कुछ होगा, लेकिन जीएसटी तभी देना पड़ेगा जब आप टैक्सेबल पर्सन होगा। ये चार्जिंग सेक्शन ने कहा, जब तक आप टैक्सेबल पर्सन नहीं होते तब तक आपको जीएसटी देने की जरूरत नहीं है। ओके, जीएसटी देने की जरूरत नहीं है क्योंकि सेक्शन 91 कहता है कि you should be a taxable person, then and only GST is payable. तो ये तीनों कंडीशन फुलफिल होनी चाहिए, आपका सप्लाई भी होना चाहिए, आप टैक्सेबल पर्सन भी होनी चाहिए, तब जाके टैक्सेबल इवेंट आएगा और आपसे जीएसटी कलेक्ट किया जाएगा, आपके जीएसटी कलेक्ट किया जाएगा। बोलो हाँ, समझा नहीं समझा, डांस मत देखो मेरा, डांस मत देखो, समझा नहीं समझा बताओ। ओके, तो ऐसे सिचुएशन में, ऐसे, ऐसे सिचुएशन में जहां तक देखा जाए, आ गया भाई, अरे भाई साहब किधर गया, हम्म, तो ऐसे सिचुएशन में during this period even though supply होगा, इवन दो इसने माल बेचा होगा, पर वो टैक्सेबल पर्सन नहीं था, इसलिए जीएसटी नहीं आएगा। हाँ, जैसे ही उसका एग्रीगेट टर्नओवर थ्रेशोल्ड के ऊपर गया, थ्रेशोल्ड मतलब ओके 20 लाख जनरली और कुछ केसेस में 10 लाख 40 लाख, अगर जैसे उसका टर्नओवर ओके थ्रेशोल्ड के ऊपर जाता है तो वो बन जाएगा ओके, वो लायबल टू रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। और जैसे ही वो लायबल हो गया, एज पर डेफिनेशन, अगर आप लायबल भी हो जाते हो, लायबल टू रजिस्ट्रेशन भी हो जाते हो, तो यस आप टीपी बन गए। टीपी बन गए मतलब टैक्सेबल पर्सन बन गए, टीपी मतलब टैक्सेबल पर्सन। ओके, यहां पे TP equals to taxable person.
टैक्सेबल पर्सन, ठीक है। आप टैक्सेबल पर्सन बन गए। और भाई अगर आपके सवाल क्रेडिट पे हो गए, sir during this period credit मिलेंगे नहीं मिलेंगे, आईटीसी में देखेंगे। अभी आपके लिए जानकारी लेकर बताता हूँ कि क्रेडिट नहीं मिलते हैं, बाकी सब आईटीसी में देखेंगे। अब दूसरा केस मैं यहां लेना चाहूंगा। ओके, ये तो हुआ <clears throat> 20 lakhs. Second case voluntary registration, voluntary registration. अब ये वॉलंटरी रजिस्ट्रेशन क्या है? मेरा टर्नओवर यहां पे, मेरा टर्नओवर यहां पे, ओके, एग्रीगेट टर्नओवर जो है ये तो 20 लैक्स बाद में क्रॉस हुआ। मेरा टर्नओवर यहां पे एग्रीगेट टर्नओवर 2 लाख हुआ, एग्रीगेट टर्नओवर 2 लाख हुआ, ठीक है। और मैंने यहां पे वॉलंटरीली रजिस्ट्रेशन ले लिया, ओके, वॉलंटरी रजिस्ट्रेशन ले लिया, ओके, वॉलंटरी रजिस्ट्रेशन ले लिया। अब मुझे ये बताओ कि अगर क्या मैं जीएसटी में वॉलंटरी रजिस्ट्रेशन ले सकता हूं? यस और नो, प्लीज बताओ, क्या मैं जीएसटी में वॉलंटरी रजिस्ट्रेशन ले सकता हूं? यस और नो, प्लीज बताओ भाई साहब, बोलो कुछ। ओके, तो यस, मैं जीएसटी में वॉलंटरी रजिस्ट्रेशन ले सकता हूं। तो अगर मैं जीएसटी में वॉलंटरी रजिस्ट्रेशन ले रहा हूं, ठीक है, तो जैसे ही मैंने रजिस्ट्रेशन ले लिया, I am a registered person. और अगर मैं रजिस्टर्ड पर्सन हो गया, अगर मैं रजिस्टर्ड पर्सन हो गया, ओके, वॉलंटरी रजिस्ट्रेशन लेके, तो अगर मैं रजिस्टर्ड पर्सन हो गया तो मैं इस पीरियड के दौरान, इस पीरियड के दौरान टैक्सेबल पर्सन माना जाऊंगा, टैक्सेबल पर्सन माना जाऊंगा। इधर तो मैं टीपी हुई, इधर तो मैं टीपी रह गई, पर यहां पे भी टैक्सेबल पर्सन माना जाऊंगा। तो 2 करोड़ के आगे, हाँ, ड्यूरिंग दिस पीरियड, ये जो मेरा पीरियड है जब तक मैंने रजिस्ट्रेशन नहीं लिया, ओके, ये पीरियड में मैं रहूंगा URP, unregistered person, okay, unregistered person. लेकिन जैसे ही मैंने रजिस्ट्रेशन ले लिया, ओके, मैं, मुझे टैक्सेबल पर्सन माना जाएगा। अब मेरा दूसरा सवाल आपके लिए, और सवाल क्या है आपके लिए, मेरा सवाल आपसे ये है कि यहां 2 लाख के बाद 20 लाख तक, यानी ये लगभग 18 लाख जो है, ओके, मेरा एग्रीगेट टर्नओवर एक्स्ट्रा, और ये एक्स्ट्रा एग्रीगेट टर्नओवर, यहाँ पे एग्रीगेट टर्नओवर ये जो 18 लाख है, क्या इसके ऊपर जीएसटी आएगा क्या? आगे तो आएगा ही बॉस, आगे तो जीएसटी आएगा, उसका सवाल ही नहीं है, ओके, पर ये जो 18 लाख है इस पे जीएसटी आएगा क्या? अगर जीएसटी आएगा तो 18 टाइप करें, नहीं आएगा ओके तो नो टैक्स टाइप करें, आएगा तो 18 टाइप करें, नहीं तो नहीं आएगा तो नो टैक्स टाइप करें।
तो क्या इस पे जीएसटी आएगा? तो answer is yes, answer is yes. Okay, after, after taking registration, after taking registration GST is payable, क्योंकि आप बन गए taxable person. GST is payable on 18 lakhs. Come on, GST is payable, GST is payable, sorry, payable on 18 lakhs. ये 18 लैक्स पे जीएसटी पे करना पड़ेगा। Okay, and onwards, and onwards तो देना ही पड़ेगा, ऑनवर्ड्स तो देना ही पड़ेगा। फिर ये जो आगे आएगा, आगे तो जीएसटी आएगा ही बेटा। तो मेरा क्या कहना है, मेरा आपको ये कहना है कि जीएसटी में वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, जीएसटी में बेसिक एग्जम्पशन नहीं है। जैसे इनकम टैक्स में आप इंडिविजुअल हो, एचयूएफ हो, तो बेसिक एग्जम्पशन मिल जाता है। ओके, फिर आपकी इनकम कितनी भी हो आपको बेसिक एग्जम्पशन मिल जाता है और हर साल मिलता है। आपके पास पैन हो तो भी मिल जाता है। ओके, हर साल मिलता है। लेकिन जीएसटी में बेसिक एग्जम्पशन जैसा कॉन्सेप्ट ही नहीं है। ए, यहाँ पे ऐसा नहीं है कि हर साल 20 लाख, हर साल 20 लाख, नहीं। ओके, जब तक आप रजिस्ट्रेशन नहीं लेते हो बीस, 20 लाख तक, तब तक आप अनरजिस्टर्ड हो। और जैसे ही आपका टर्नओवर 20 लाख क्रॉस हो गया या फिर आपने वॉलंटरी ले लिया, you become a taxable person, and once you become a taxable person, onward GST is payable, onward GST is payable. आप ऐसा नहीं कह सकते हो कि नहीं मुझे तो 20 लाख का एग्जम्पशन है, ओके, इवन दो मैंने रजिस्ट्रेशन ले लिया होगा, मेरा मूड बन गया होगा, मैंने रजिस्ट्रेशन ले लिया, लेकिन ओके मैं 20 लाख तक यहाँ पे एग्जम्पशन लूँगा, नहीं। यहाँ बेसिक एग्जम्पशन नहीं है, यहाँ ओके रजिस्ट्रेशन के बेस पे जीएसटी है। मतलब आपको ओके टैक्स फ्री रजिस्ट्रेशन की लिमिट है, टैक्स फ्री रजिस्ट्रेशन की लिमिट है, बेसिक एग्जम्पशन नहीं है। ओके, बात समझे क्या आप? ओके, इसलिए ये बिल्कुल अज्यूम मत करना जीएसटी में बहुत बेसिक है कि आपको यहाँ पे हर साल 20 लाख का बेनिफिट मिलेगा, ऐसा नहीं है। ए, ओके, जो बेनिफिट है वो रजिस्ट्रेशन पे है। ओके, तो जो आपको सेक्शन 22 थ्रेशोल्ड बेनिफिट देता है वो आपके रजिस्ट्रेशन पे देता है कि वो, वो खुद कहता है कि 20 लाख तक रजिस्टर मत करो। रजिस्टर मत करो मतलब आप टैक्सेबल पर्सन नहीं हो, आप टैक्सेबल पर्सन नहीं हो मतलब आपको जीएसटी देने की जरूरत नहीं है, जीएसटी देने की जरूरत नहीं। पर आपने अगर रजिस्ट्रेशन ले लिया, आपने पहले दिन से रजिस्ट्रेशन ले लिया, वॉलंटरी, बहुत सारी कंपनी पहले दिन से ले लेती है, वॉलंटरी रजिस्ट्रेशन ले लेती है, उनको क्रेडिट चाहिए। तो अगर आप वॉलंटरी रजिस्ट्रेशन ले लेते हो, पहले दिन से ले लेते हो, जब भी आप वॉलंटरी रजिस्ट्रेशन लोगे ओके, तो तब आपको जीएसटी देना पड़ेगा। हाँ, जब तक आप अनरजिस्टर्ड हो नो जीएसटी।
नो जीएसटी। और भाई साहब ओके, आपने रजिस्ट्रेशन ले लिया तो इसके आगे अब कंटिन्यूअस अगला साल अगला साल कभी भी हो आपको हर ट्रांजैक्शन पे जीएसटी देना पड़ेगा। ओके, सेम फॉर ओके यहाँ पे कंपलसरी रजिस्ट्रेशन। अगर आप कंपलसरी रजिस्ट्रेशन में आते हो तो आप टैक्सेबल पर्सन हो गए, आपको कंटिन्यूअस जीएसटी देना पड़ेगा। ओके, ये समझा क्या बेटा, प्लीज बताओ ये समझा क्या? तो मेरा बस ये कंक्लूड करके देना है आपको, मुझे बस ये कंक्लूड करके देना है कि रजिस्ट्रेशन, अ, जीएसटी में बेसिक एग्जम्पशन कॉन्सेप्ट नहीं है लाइक इनकम टैक्स। ओके, जीएसटी में आपको जो थ्रेशोल्ड बेनिफिट है वो आपके रजिस्ट्रेशन पर है। 20 लाख तक गवर्नमेंट खुद कहती है मत करो, आपको करना होगा, जीएसटी देना होगा तो कर सकते हो, अदरवाइज हम अलाउ करते हैं 20 लाख तक। पर 20 लाख के बाद आप रजिस्ट्रेशन लो या मत लो, अगर आप लायबल हो गए, आपने रजिस्ट्रेशन नहीं भी लिया होगा पर आप लायबल हो गए, तो आप टैक्सेबल पर्सन माने जाओगे और आप पे जीएसटी लायबिलिटी आ जाएगी, आप पे जीएसटी लायबिलिटी आ जाएगी। डन, यस और नो प्लीज बताओ, ये कॉन्सेप्ट समझा? आपको स्क्रीनशॉट लेना हो तो ले सकते हो, ठीक है। ओके, तो ये था डेफिनेशन ऑफ टैक्सेबल पर्सन। देखो वो क्या कहते हैं, a person who is registered or liable to registered under section 22 or section 24 of GST Act. Comment. A person who is liable to register but does not take a registration, मतलब आपका थ्रेशोल्ड क्रॉस हो गया या आप कंपलसरी रजिस्ट्रेशन में आ गए, and remains as unregistered person shall also contribute as a taxable person. उसके बाद में similarly a person not liable to register but has taken a voluntary registration and got himself registered. Okay, अगर वो वॉलंटरी रजिस्ट्रेशन में लेता है तो फिर वो टैक्सेबल पर्सन बन जाएगा, वो टैक्सेबल पर्सन बन जाएगा। I hope you understood this concept, yes और नो? नेक्स्ट डेफिनेशन पे आ जाओ, registered person. Registered person means person who is registered under section 25 of this act and but does not include person having unique identity number. ये थोड़ा याद रखना, ये डेफिनेशन में कोई स्पेशल नहीं है। रजिस्टर्ड पर्सन मतलब person who is registered under section 25, लेकिन इसमें वो पर्सन नहीं आएगा जिसके पास यूआईएन है, इसको यूआईएन कहा जाता है। ओके, ये याद रखना। जैसे कुछ लोगों को गवर्नमेंट जीएसटी में रजिस्ट्रेशन नहीं देती है, उनको सेंट्रलाइज यूआईएन देती है। रजिस्ट्रेशन चैप्टर में हम पढ़ेंगे। सेंट्रलाइज यूआईएन जैसे फॉरेन एम्बेसीज हुए, यूनाइटेड नेशंस हो गए, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हुए, मल्टीलैटरल फाइनेंशियल इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हुए, तो इन लोगों को गवर्नमेंट जो है यहाँ पे यूआईएन देती है।
और ये जो है यूआईएन वाले जो लोग हैं, ओके, सेंट्रलाइज जीएसटी यूआईएन देती है रिफंड क्लेम करने के लिए, जो यूआईएन वाले लोग हैं इनको रजिस्टर्ड पर्सन नहीं माना जाएगा। सर इसका रिलेवेंस क्या है? बहुत सारे सेक्शन में वर्ड आता है registered person, registered person, registered person, तो उसमें यूआईएन को कंसिडर नहीं किया जाएगा। बस इतना याद आपको रखना है। उसके बाद में नेक्स्ट सप्लायर। सप्लायर का definition, in relation to any goods और सर्विसेज और both shall means the person supplying the said goods और सर्विसेज और बोथ। सप्लायर का सिंपल डेफिनेशन है, ऐसा पर्सन जो गुड्स और सर्विसेज सप्लाई कर रहा है, गुड्स और सर्विसेज सप्लाई कर रहा है, and includes his agent, okay, acting on the behalf of supplier. अगर कोई एजेंट है, एजेंट का बहुत स्पेशल डिस्कशन होगा और लगभग डेढ़ घंटे का डिस्कशन होगा कि what is the GST implications on a supply made through agents. Okay, आपको थोड़ा बहुत याद आ रहा होगा इंटर का, पर कोई बात नहीं, अगर आपको याद नहीं आता है तो मैं बैठा हूँ यहाँ पे। ओके, तो ऐसे केस में ओके, अगर सप्लायर के एजेंट्स है तो उन एजेंट्स को भी सप्लायर माना जाएगा, उन एजेंट्स को भी सप्लायर माना जाएगा। ये डेफिनेशन था। नेक्स्ट बेटा recipient, recipient of supply of goods और सर्विसेज और बोथ, ये इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है। ओके, गुड्स और सर्विस के रिसिपिएंट किसके बोले जाएंगे? Situation means one where underline consideration is payable for SOG और SOS. What do you mean by SOG? Supply of goods, SOS supply of services. अगर आपने कोई सप्लाई किया है गुड्स का या सर्विस का और उसमें कंसिडरेशन है, consideration is there, the person who is liable to pay that consideration, person who is liable to pay that consideration. Next, where no consideration is payable for SOG. हाँ, अगर सप्लाई ऑफ गुड्स क्या होगा और एसओजी में कोई कंसिडरेशन नहीं है, the person to whom goods are delivered or made available or to whom possession or use of the goods is given or made available. Okay, possession जिसको डिलीवर्ड किया या जिसको पोजेशन दिया वो यहाँ पे जहां तक है रिसिपिएंट माना जाएगा। Where no consideration is payable for SOS, अगर सप्लाई ऑफ सर्विस होगा, क्योंकि ओके गुड्स के लिए अलग है, सर्विस के लिए अलग है, सप्लाई ऑफ सर्विस होगा, the person to whom the service is rendered, special reference, any reference to a person to whom supply is made shall construed as a reference to recipient of the supply. इसके बारे में बात करेंगे।
Shall also includes an agent. अगर बायर के एजेंट्स हो गए, बाइंग एजेंट्स हो गए जो गुड्स ले रहे होगे, तो वो एजेंट्स को भी रिसिपिएंट माना जा सकता है, acting on the behalf of recipient in relation to goods और सर्विसेज बोथ सप्लाइड। ओके, चलिए, तो ये आपने डेफिनेशन देखा रिसिपिएंट का। रिसिपिएंट की डेफिनेशन क्यों इंपॉर्टेंट है रिवर्स चार्ज के लिए? रिवर्स चार्ज में लायबिलिटी रिवर रिसिपिएंट पे आती है, या प्लेस ऑफ सप्लाई जब हम पढ़ेंगे तो प्लेस ऑफ सप्लाई में बहुत सी केसेस में place of supply location of recipient माना जाता है। तो चलिए ये रिसिपिएंट की डेफिनेशन थोड़ा हम चार्ट में देख लेते हैं। हाँ, आ जाइए चार्ट में, चलो ड्रॉ करो, ये चार्ट ड्रॉ करो, फिर मैं बताता हूँ, एक एक पॉइंट एक्सप्लेन करता हूँ। ड्रॉ करो सेक्शन 293 रेसिपिएंट, ड्रॉ करो, ये पेज नंबर डाल देना और नोटबुक को भी पेज नंबर दो, नोटबुक को भी पेज नंबर दो और यहाँ क्रॉस रेफरेंस डाल दो, यानी नोटबुक का भी पेज नंबर का क्रॉस रेफरेंस यहाँ पे डाल दो, आपको बाद में देखने के लिए आसानी होगी चार्ट। और ये चार्ट यहाँ पे ड्रॉ करो, चलो फटाफट। लिखते वक्त ध्यान देना वर्ड्स पे, फिर मैं एक्सप्लेन करता हूँ। लिखते वक्त वर्ड्स पे ध्यान देना, फिर मैं एक्सप्लेन करूँगा। डन।
चलो। चलो ओके डन। इसका स्क्रीनशॉट ले लो, स्क्रीनशॉट ले लो, पॉज करके ले लो, मैं समझाता हूँ आपको। चलिए, रिसिपिएंट यानी क्या? सबसे पहले तो सिचुएशन को मैंने दो पार्ट में डिवाइड किया, यहां ध्यान से देखिएगा। अगर आपका सप्लाई फॉर कंसिडरेशन होता है और सेकंड अगर आपका सप्लाई विदाउट कंसिडरेशन होता है। हाँ, कुछ केसेस ऐसी है जीएसटी में, शेड्यूल वन टोटल फोर पैरास, जहां कंसिडरेशन नहीं भी होगा तो भी सप्लाई माना जाता है और जीएसटी लगाया जाता है। पहला, वेयर सप्लाई ऑफ गुड्स और सर्विसेज इज फॉर कंसिडरेशन, आपके सप्लाई में कंसिडरेशन है तो फिर रिसिपिएंट कौन? Okay, person who is liable to pay that consideration. ये लाइन बड़ी इंपॉर्टेंट है। एग्जाम्पल के तौर पे मैं यहां लेता हूं कि मैं जीएसटी का क्लास ले रहा हूं और मेरे क्लास में यहाँ पे एक बंदा ऐसा है जो कंपनी के तरफ से ट्रेनिंग के लिए आया है, मतलब वो ओके वो CA CA CMA कोई ये कोर्स नहीं कर रहा है, लेकिन कंपनी के तरफ से ट्रेनिंग के लिए आया और मेरे क्लास में बैठा है। जिसका पैसा वो नहीं दे रहा है, उसका पैसा कंपनी दे रही है, तो मुझे जो कंसिडरेशन मिल रहा है वो कंपनी से मिल रहा है, लेकिन मैं सर्विस उसको दे रहा हूं, वो स्टूडेंट को दे रहा हूं। तो मुझे ये बताइए, कंसिडरेशन है पर कंसिडरेशन मुझे स्टूडेंट से नहीं आ रहा है, मुझे कंपनी से आ रहा है, तो who is my recipient, company या स्टूडेंट? स्टूडेंट होगा तो आप एसटीडी टाइप कीजिएगा, और अगर कंपनी होगी तो यहाँ पे सीओ टाइप कीजिएगा, मन में टाइप कीजिएगा। ओके, तो बताइए कौन मेरा रिसिपिएंट कौन माना जाएगा, स्टूडेंट या कंपनी? बोलो फटाफट।
अगर रिसिपिएंट के वर्ड्स आप केयरफुली देखते हो तो कहा गया person who is liable to pay that consideration. Okay, अगर कंसिडरेशन है तो कौन रिसीव कर रहा है वो इंपॉर्टेंट नहीं, ओके, कौन कंसिडरेशन दे रहा है वो इंपॉर्टेंट। तो ऐसे केस में यहाँ पे रिसिपिएंट कंपनी माना जाएगा, कंसिडरेशन वो दे रही है, इसलिए रिसिपिएंट कंपनी माना जाएगा। सेकंड, अगर आपके सप्लाई में कंसिडरेशन नहीं है, ओके, कंसिडरेशन नहीं है और आपने गुड्स का सप्लाई किया है, तो फिर यहाँ पे ये देखो कि आपने डिलीवर्ड किसको दिया या किसको अवेलेबल करवा के दिया या किसको उसका पोजेशन दिया। हाँ, अगर कंसिडरेशन है तो भाई साहब तू किसको भी डिलीवर्ड कर, ओके भाई तूने गिफ्ट खरीदा, तेरे गर्लफ्रेंड को डिलीवर्ड कर, तेरी गर्लफ्रेंड को डिलीवर्ड कर दे, पे तूने किया ना पैसा, गिफ्ट दिया, पैसा तूने पे किया ना, you are the recipient, okay, and not the person to whom the goods are delivered. ठीक है, तेरी गर्लफ्रेंड बहुत खुश होगी, गिफ्ट दिया गया, ओके, देता नहीं है, ओके, पर recipient is not a girlfriend, recipient आप रहेंगे। नाउ अब कंसिडरेशन नहीं है, अगर पैरा वन के सप्लाई, सॉरी शेड्यूल वन के सप्लाई है, तो जिसको गुड्स डिलीवर्ड किया भाई फिर वो रिसिपिएंट माना जाएगा, या जिसको मेड अवेलेबल या पोजीशन दिया। सर ये मेड अवेलेबल और पोजीशन क्या होता है? ओके, बहुत सी बार गुड्स एज सच बेचे जाते हैं। अब एज सच बहुत सारी मशीनरीज बेची जाती है। मेरा एग्जाम्पल लो, एज सच जब मैं गुड्स बेचता हूँ, जैसे आ, मेरा एग्जाम्पल लेते क्लास का। बेटा मेरा एक क्लास था जिसमें पूरा सेटअप किया हुआ था, बेंचेस, प्रोजेक्टर वगैरह सब, और मैं वो क्लास छोड़ रहा था कि भाई वो क्लास छोटा हो रहा है, अब बड़े क्लास की ज़रूरत है, तो वो मैं क्लास में छोड़ रहा हूँ। अब वो क्लास अगर मैं यहाँ पे छोड़ रहा हूँ तो अब क्या हो जाएगा, वहाँ बेंचेस पड़े हुए हैं, वहाँ प्रोजेक्टर पड़ा हुआ है, बहुत सारी चीज़ें पड़ी हुई है, लाइट्स लगाए हुए हैं, स्टूडियो बनाया हुआ है, सब कुछ वैसा का वैसा है। तो फिर एक छोटा कोई बंदा आया जो क्लास ले रहा था, ओके, छोटा क्लास उसको रिक्वायरमेंट थी, वो आया कि सर मुझे ये ओके ये कोर्स चालू करना है, मुझे क्लास चाहिए। मैंने कहा ठीक है ले ले, तो बेंचेस ले ले, प्रोजेक्टर ले ले, लाइट्स ले ले, इसका पैसा दे दे, कैमरा भी ले ले, इसका पैसा ले ले, टीवी भी ले ले। तो अब यहाँ पे गुड्स में मूवमेंट नहीं है, ओके, यहाँ कोई डिलीवरी नहीं दी जा रही है मूवमेंट करके, यहाँ पे जो है मेड अवेलेबल मतलब एज सच बेचा मैंने विदाउट एनी मूवमेंट, जैसा का वैसा उठा ले। तो फिर ओके, जहाँ मूवमेंट नहीं है गुड्स में और एज सच बेचा जा रहा है, वहाँ पे जब एज सच बेचा जा रहा है वहाँ पे क्या होगा, तो वहाँ पे जिस दिन आप अवेलेबल करवा के दोगे या पोजीशन दोगे, ओके, जिसको भी आपने मेड अवेलेबल या पोजीशन करवा के दिया जाए दे, दोगे वो रिसिपिएंट माना जाएगा। सर्विस के केस में person to whom the service is rendered, okay, वो पर्सन जिसको आपने सर्विस रेंडर्ड किया, ओके, वो यहाँ पे रिसिपिएंट माना जाएगा अगर कंसिडरेशन नहीं है तो। बी केयरफुल, कंसिडरेशन नहीं है तो। उसके बाद में ओके एजेंट्स भी यहाँ पे पर्सन की डेफिनेशन में ओके रिसिपिएंट माने जाएँगे, ओके रिसिपिएंट माने जाएँगे अगर ऑन द बिहाफ ऑफ यहाँ वो रिसिपिएंट होगा। अब ये लाइन का मैंने बताता हूँ स्पेशल रेफरेंस, मैंने चार्ट में नहीं लिया पर ये स्पेशल रेफरेंस यहाँ समझा देता हूँ।
Any reference to a person to whom supply is made shall construed as a reference to recipient of supply. ये तो हमने रिसिपिएंट के कहा है, लेकिन अगर कोई स्पेसिफिक सेक्शन में हम किसी बंदे को रेफरेंस दे रहे हैं कि इस बंदे को सप्लाई किया, अगर हमने उस कॉन्टेक्स्ट में उस रेफरेंस में कहा, आगे मैं बताऊंगा, उस कॉन्टेक्स्ट या उस रेफरेंस में कहा कि इस बंदे को सप्लाई किया तो उसे रिसिपिएंट माना जाएगा, अगर कोई स्पेशल रेफरेंस हमने दिया होगा तो। अदरवाइज रिसिपिएंट की डेफिनेशन डिफॉल्ट ये लेना, पर कभी हमने स्पेसिफिकली किसी स्पेसिफिक बंदे को रिसिपिएंट कहा तो उसको ही रिसिपिएंट माना जाएगा। ओके, ये बात समझ में आई आपके? तो इस तरह से हमने ओके रिसिपिएंट की डेफिनेशन कंप्लीट की। समझा होगा? ओके, यस और नो समझा क्या आपको? हाँ, तो मन में आर टाइप करो <laughs> आर फटाफट, जो मेरे साथ कनेक्टेड है वो आर टाइप करो, जो नहीं है वो मन में आर टाइप करो, ठीक है। अब कुछ डेफिनेशन यहां पे ले लेते हैं, जैसे taxable person, <clears throat> sorry supply, different types of supply. Taxable supply मतलब सप्लाई ऑफ गुड्स और service on which both which is leviable to tax under this act, जिसके ऊपर लेवी है उसे टैक्सेबल सप्लाई कहा जाएगा। नेक्स्ट, नॉन टैक्सेबल सप्लाई यानी क्या? जिसके ऊपर लेवी नहीं है, कम ऑन, जिसके ऊपर लेवी नहीं है उसे नॉन टैक्सेबल सप्लाई कहा जाएगा। और नेक्स्ट, एग्जाम सप्लाई यानी क्या? सप्लाई ऑफ एनी गुड्स और सर्विसेज और बोथ, वेरी इंपॉर्टेंट डेफिनेशन, बहुत ही बहुत ही ज्यादा important definition. Okay, exempt supply यानी क्या? Supply of any goods or services or both which attract nil rate of tax, come on, which attract nil rate of tax or which may be wholly exempt from tax under GST Act, which include and which includes non-taxable supply, which includes non-taxable supply. ठीक है, ये डेफिनेशन को थोड़ा हम एनालाइज करते हैं। ओके, चलो हम चार्ट पे आते हैं। हाँ, ये चार्ट आपको ड्रॉ करना है, ठीक है। कोई वर्डिंग्स नहीं समझे अभी लिख लो जैसा वैसा, फिर मैं एक्सप्लेन करता हूँ। कोई वर्डिंग्स अगर आपको नहीं समझे तो जब मैं एक्सप्लेन करूँगा उतना स्पेस छोड़ देना, जब मैं एक्सप्लेन करूँगा ओके तब आपने उसको कंप्लीट कर लेना है। चलो सबसे पहले ये चार्ट ड्रॉ करो, फिर इसका एक एक वर्ड मैं एक्सप्लेन करता हूँ। Is very very important chart to get clear understanding of supply. ठीक है, चलिए चलो ड्रॉ करो, ड्रॉ करो ये चार्ट।
सप्लाई दो पार्ट करना, taxable supply and second non taxable supply. Taxable supply SOG और SOS which is leviable to GST, SOG और SOS which is leviable to GST, और non taxable supply SOG और SOS which is not leviable to GST like petroleum product, alcoholic liquor for human consumption, जिसके ऊपर लेवी ही नहीं है। अब टैक्सेबल सप्लाई के नीचे फोर पार्ट्स करना, टैक्सेबल सप्लाई के नीचे फोर पार्ट्स करना। First part chargeable supply, first chargeable supply, second zero rate supply, second zero rate supply, third nil rate supply and fourth exempt supply, exempt supply. अब चार्जेबल सप्लाई का मीनिंग लिखो। एसओजी और SOS is subject to payment of GST, is subject to payment of GST at whatever applicable rate, जिसके ऊपर जीएसटी देना है, whatever applicable rate, applicable rate. दूसरा जीरो रेट सप्लाई, एसओजी और SOS which is chargeable to GST, chargeable to GST, but government have given special incentive, special incentive in case of export or SEZ, in case of export or SEZ under section 16 of IGST Act, under section 16 of IGST Act, उसके बाद में नील रेट सप्लाई, एसओजी और SOS which is subject to nil rate in GST tariff. समझाता हूं बेटा, सिर्फ आप लिखो। और उसके बाद में एग्जाम सप्लाई, एसओजी और एसओएस, एसओजी और SOS which is chargeable to GST at the rate 5%, 12%, etc. 5%, 12%, etc., etc. But to promote socio-economic objective, but to promote socio-economic objective, government has temporarily exempted such supply. Temporarily exempted such supply by notification, by notification or order, by notification or order.
ऑर्डर। अब बेटा एक काम करना, ठीक है, यहां पे ये देखो, ये टैक्सेबल सप्लाई का एरो लेना नीचे, और ये दो सप्लाई लेना, नील एग्जाम और नॉन टैक्सेबल, और ये तीनों को ऐसा कंबाइन करके लिखना, ये तीनों को कंबाइन करके लिखना जिसमें नील एग्जाम्प्ट और नॉन टैक्सेबल भी आना चाहिए। और नीचे एक नोट देना, नीचे एक नोट देना, मैं समझाता हूं नोट क्या देना है आपको, तीनों को कंबाइन करके नोट क्या देना है। As per section 247, as per section 247 for GST purpose, for GST purpose exempt supply includes, for GST purpose exempt supply includes, includes nil rate, only exempt and non-taxable supply. Nil rate, only exempt and non-taxable supply. लिख लिया आप सभी ने? अब जिसका बाकी होगा मैं एक्सप्लेन करूंगा तब लिख लेना। चलो इसका पहले स्क्रीनशॉट ले लो, जो ओडीपीडी में देख रहे हैं पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। चलिए अब मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं। जब भी हम जीएसटी लॉ पढ़ेंगे तो सप्लाई के अलग-अलग फ्लेवर समझ लो। अगर मैं आपको ये कहूं ये टैक्सेबल सप्लाई मतलब उसके ऊपर लेवी है, जीएसटी देना नहीं देना, नील रेट से देना, एग्जाम रेट से देना, जीरो रेट से देना, वो बाद में देखेंगे, पर उसके ऊपर लेवी है, ओके, लायबिलिटी क्रिएट की हुई है। और नॉन टैक्सेबल सप्लाई मतलब जिसके ऊपर लेवी ही नहीं है, लेवी ही नहीं है। लाइक पेट्रोलियम के पांच प्रोडक्ट्स, कौन से पांच products? Petroleum crude, high speed diesel, petrol, aviation turbine fuel, natural gas और alcoholic liquor for human consumption जिसके ऊपर लेवी ही नहीं है। इसके आगे प्लीज मेरी रिक्वेस्ट है, जब भी मैं नॉन टैक्सेबल सप्लाई कहूं तो उसको एग्जाम मत मानना, उसको नील रेट मत मानना। नॉन टैक्सेबल सप्लाई मतलब ओनली सिक्स सप्लाई, बोलो मेरे साथ जोर से बोलो, नॉन टैक्सेबल सप्लाई मतलब ओनली सिक्स सप्लाई। तो जब भी इसके आगे डिस्कशन करूंगा और मैं कहूंगा नॉन टैक्सेबल सप्लाई क्रेडिट नहीं मिलेगा, ये सप्लाई ये नहीं होगा, नॉन टैक्सेबल कोई प्रोविजन अप्लाई नहीं होगा, तो नॉन टैक्सेबल बोलते ही आपको एग्जाम दिमाग में नहीं आना चाहिए। नॉन टैक्सेबल बोलते ही आपको ये छह सप्लाई ही दिमाग में आना चाहिए जिसके ऊपर लेवी नहीं है। समझा होगा तो एंटी टाइप करो, ओके एंटी टाइप करो। नेक्स्ट नाउ यहां पे टैक्सेबल सप्लाई के चार कैटेगरी है, मतलब ये चारों सप्लाई टैक्सेबल के ग्रुप में आते हैं, मतलब लेवी है पर सिचुएशंस अलग-अलग है, ठीक है। नाउ पहला चार्जेबल, चार्जेबल मतलब जिस पे टैक्स देना है भाई, ओके, जिस पे टैक्स देना है उसको चार्जेबल कहेंगे। Is it clear? दूसरा, ओके, यानी कोई एग्जम्पशन नहीं, कोई जीरो रेट नहीं, कोई नील रेट नहीं। उसके बाद में नेक्स्ट अगर हम बात करें तो जीरो रेट सप्लाई। अब भाई साहब जीरो रेट सप्लाई ने क्या, वैसे वो सप्लाई एग्जाम नहीं है, नील भी नहीं है। समझ लो कैमरा, कैमरा मैं इंडिया में बेचता हूं तो उसके ऊपर जीएसटी है, ओके, नील भी नहीं है, जीएसटी लगता है भाई, मैं जीएसटी के बिल है उसके, पर गवर्नमेंट कहती है कि अगर ये कैमरा आप एक्सपोर्ट करोगे और एक्सपोर्ट का बिल बनाओगे तो उसके ऊपर रेट हमारे तरफ से जीरो कर लेना, इंसेंटिव कर ले लेना भाई, ओके, जीरो रेट सप्लाई मतलब ये सप्लाई का रेट जीरो नहीं है, ओके, ख्याल रहे, ओके, यहाँ पे ये इंसेंटिव है, इंसेंटिव, और वो एक्सपोर्ट को या एसईजेड को इंसेंटिव सेक्शन 16 ऑफ आईजीएसटी एक्ट में दिया गया, ओके, इसको जीरो रेट बोलेंगे, इसको जीरो रेट बोलेंगे। नील रेट मतलब क्या, जीएसटी टैरिफ में रेट ही नील दिया है, मतलब, मतलब समझ लो वेजिटेबल, ओके, तो वेजिटेबल्स जो है, ओके, उसके सामने नील लिखा हुआ है, तो नील लिखा हुआ तो ये नील रेट हुआ। और कैमरा, कैमरा के सामने नील नहीं लिखा है, 28% लिखा हुआ है, पर अगर मैं एक्सपोर्ट करता हूं तो गवर्नमेंट, गवर्नमेंट का लाडला हूं, और एक्सपोर्ट में गवर्नमेंट कहती है चल भाई एक्सपोर्ट में तेरे को जीरो करके देते हैं, या जीरो मतलब without payment of duty, zero मतलब without payment of duty, incentive, incentive, okay, और उस इंसेंटिव का नाम दिया गया, ओके, जीरो रेट, उस इंसेंटिव का नाम दिया गया जीरो रेट, ओके, तेरे को जीरो कर देंगे, ओके। अब इमेजिन करो कि अगर कोई बंदा इंटर का रैंक है और वो मेरे पास क्लास लगा रहा है, सुनना, इंटर का रैंक है और वो मेरे पास क्लास लगा रहा है, ओके, तो वो अगर मेरे पास क्लास लगाता है तो वो, वैसे तो जो भी क्लास लगाए सबको फीस देनी पड़ेगी, लेकिन वो रैंक में अगर वो बंदा मुझे बॉन्ड साइन करके देता है कि फाइनल में भी वो रैंक में आएगा फर्स्ट थ्री में, तो मैं उसको फीस में माफ कर दूंगा, स्पेशली उसको, उसको कहा जाता है जीरो रेट। पर कंडीशंस होती है, जैसे एक्सपोर्टर की भी कंडीशंस होती है, उनको बॉन्ड साइन करके देना पड़ता है कि भाई वो एक्सपोर्ट करेंगे तो लाडले बनेंगे। ओके, आप भी लाडले बन सकते हो, आप पहले तीन रैंक में आ जाओ, मेरे लाडले बन जाओ, फीस नहीं लूंगा मैं, जीरो रेट लूंगा, इंसेंटिव दे दूंगा। तो जीरो रेट और नील रेट में फर्क क्या है? नील रेट में रेट ही नील लिखा हुआ है टैरिफ में, ओके, और जीरो रेट मतलब क्या? तो जीरो रेट मतलब स्पेशल इंसेंटिव है, ठीक है। उसके बाद में एग्जाम सप्लाई यानी क्या? एग्जाम सप्लाई में मतलब ओके रेट दिया हुआ है पर गवर्नमेंट को अभी टेम्परेरी एग्जाम्पशन देना है, ओके, बाय नोटिफिकेशन गवर्नमेंट कह रही है कि भाई ठीक है रेट दिया हुआ है पर फिलहाल हम एग्जाम एग्जाम्पशन दे रहे हैं, ओके, अभी ओके छह महीने के लिए एग्जाम्पशन ले लो, तो वो कहा जाता है exempt supply. What is the difference between nil rate and exempt supply?
नील रेट सप्लाई मतलब रेट ही नील है। एग्जाम सप्लाई मतलब रेट नील नहीं है, रेट कुछ दिया हुआ है पर गवर्नमेंट को लग रहा है छह महीने तक इस इंडस्ट्री को प्रमोट करना चाहिए, चलो एग्जाम्पशन ले लो, तो गवर्नमेंट बाय नोटिफिकेशन उसको एग्जाम कर रही है, उसको कहा जाता है एग्जाम सप्लाई। ये चारों सप्लाई पे लेवी है, जीरो रेट पे भी लेवी है, ओके, क्योंकि लोकल सेल होता है तो जीएसटी लगता ही है, एक्सपोर्ट हुआ एसईजेड को हुआ तो नहीं है। नील रेट पे भी लेवी है, गवर्नमेंट कभी भी रेट बदल सकती है, पर ओके वो सप्लाई गुड्स जीएसटी के स्कोप में आता है, ओके एग्जाम भी लेवी है पर फिलहाल गवर्नमेंट का एग्जाम्पशन है। तो ये सारे सप्लाई टैक्सेबल कहे जाते हैं। सुनना मेरी बात, सुनना मेरी बात, वो ये सारे सप्लाई टैक्सेबल कहे जाते हैं, पर अलग अलग ऑब्जेक्ट से उनको बेनिफिट दिया गया है फिलहाल। ओके, और नॉन टैक्सेबल सप्लाई मतलब जिसके ऊपर लेवी ही नहीं है वो छह सप्लाई नॉन टैक्सेबल सप्लाई माने जाएंगे। ओके, समझ में आई कि नहीं आई बात आपको? तो ये था। लेकिन अब मैं ओके, तो यहां पे यहां जीरो रेट पे वो बॉन्ड मत लेना कस्टम्स में, अगर आपका कस्टम हुआ होगा तो थ्राइस द ड्यूटी वगैरह नहीं। यहाँ अपने नोटिफिकेशन है क्या bond, security, letter of undertaking, आपने अगर ऑफिस में प्रैक्टिस किया होगा तो जीरो रेट में लेटर ऑफ अंडरटेकिंग वगैरह होता है। चलिए ओके चल, तो ये हमने देखा। तो आपको ये डिफरेंस समझा क्या? समझा होगा तो जेड एन ई टाइप करो। ओके, और जो मुझे वीडियो में देख रहे हैं, रिकॉर्डेड देख रहे हैं, वह मन में जेड एन ई टाइप करे। ये समझा गया आपको? ओके, जीरो रेट और नील रेट में फर्क है। नील रेट मतलब टैरिफ में रेट नील दिया है, आप शब्दों से मत जाओ। जीरो रेट मतलब टैरिफ में रेट नील नहीं है, कैमरे का रेट है, एक्सपोर्ट कर रहे हैं इसलिए गवर्नमेंट इंसेंटिव दे रही है, एक्सपोर्ट इंसेंटिव है। ओके प्लीज मन को मनाओ। सर मन नहीं मान रहा है, जीरो रेट को जीरो ही लेने का मन कर रहा है, सर जीरो ही लेते ना, और दूंगा दो खींच के। ओके, वो इंसेंटिव है, गवर्नमेंट ने उसको जीरो किया है बाद में, वो रेट जीरो नहीं है। ओके, समझा नहीं समझा? नालायक, यस और नो? ओके, तो ये देखा हमने। अब देखो डेफिनेशन क्या कहती है। ओके, यहां ये डेफिनेशन कहती है एग्जाम सप्लाई। इस जीएसटी लॉ में जब जब भी हम एग्जाम सप्लाई का नाम लेंगे सेक्शन 247 में, ओके, बहुत से एग्जाम्पशन चैप्टर आएगा, आईटीसी चैप्टर आएगा, आगे बहुत सारे केस में एग्जाम सप्लाई, रजिस्ट्रेशन चैप्टर में एग्जाम सप्लाई आएगा। तो जब भी आप एग्जाम सप्लाई का मीनिंग लोगे तो उसमें तीन सप्लाई लेना। कौन से तीन सप्लाई लेना? नील रेट, वोनली एग्जाम और नॉन टैक्सेबल सप्लाई। मतलब नील रेट।
Sorry, nil rate only exempt और नॉन टैक्सेबल सप्लाई, मतलब क्या? इवन दो नील रेट, मेरा वर्ड केयरफुल सुनना, इवन दो नील रेट एग्जाम्प्ट और नॉन टैक्सेबल तीनों अलग है, इवन दो nil rate exempt non taxable अपने इनहेरेंट नेचर में अलग अलग है, पर जीएसटी पर्पस के लिए तीनों एग्जाम सप्लाई माने जाएंगे। यानी इसके बाद अगर मैं वर्ड यूज करूं एग्जाम सप्लाई तो वो प्रोविजन तीनों को लागू होगी। जैसे मैंने सेक्शन <coughs> 17 में कहा, अगर आपका एग्जाम सप्लाई होगा तो आपको आईटीसी नहीं मिलते हैं, अगर आपका एग्जाम सप्लाई होगा तो आपको आईटीसी नहीं मिलते हैं, तो आपने समझ जाना ये तीन सप्लाई में आईटीसी नहीं मिलते। कौन से तीन सप्लाई में आईटीसी नहीं मिलते? Nil rate supply, exempt supply और नॉन टैक्सेबल सप्लाई। ओके, ये तीन सप्लाई होगी तो आईटीसी नहीं मिलते। ये समझा क्या? वैसे अपने नेचर में तीनों अलग है, पर जीएसटी लॉ के लिए तीनों कॉमन माने जाएंगे। अगर ये चार्ट समझा होगा ओके तो सप्लाई का एस टाइप कीजिएगा, या रिकॉर्डेड सेशन में देख रहे होगे तो मन में कहिएगा एस। ओके, सप्लाई का यानी समझ में आ गया, यस और नो। चलिए दोस्तों, तो यहाँ हमने कंप्लीट किया यहाँ पे different nature of supply. Okay, और यहाँ आज का सेशन हमारा बहुत से एस्पेक्ट्स पे हमने डिस्कशन किया। पर दोस्तों आपको ये बता दूं कि नेक्स्ट सेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, हम डिस्कस करेंगे कॉन्सेप्ट ऑफ सप्लाई। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Thank you, bye bye, good day and good night.